हेलो नमस्कार and welcome to SAMTA education. SAMTA education के इस ऑनलाइन यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर मेरा नाम है सौरभ। आशा करता हूँ बहुत अच्छी स्टडी आप लोग कर रहे होंगे इस ऑनलाइन यूट्यूब प्लेटफॉर्म से, और जो सारे सब्जेक्ट के वीडियो जो चल रहे हैं आपके लिए, आप वो काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए तो आज के रीजनिंग के लेक्चर में अलग क्या है वो देख लेते हैं यहाँ पर कि क्या आज हम पढ़ने वाले हैं। भैया तो आज हम पढ़ने वाले हैं क्या है सेटिंग अरेंजमेंट। और सेटिंग अरेंजमेंट के ये सर्कुलर है। सर्कुलर का मतलब होता है सर्कल में, सर्कल मतलब समझते हो गोला, ठीक है। यानी कि जब कार्ड्स हम खेलते हैं, ताश के पत्ते जब हम खेलते हैं तो कैसे बैठते हैं बताइए? तो भैया तब बैठते हैं ऐसे, इस तरह से, ठीक है। पंचायत जब करते हैं, सर्दियां हैं अभी फ़िलहाल, आग के चारों तरफ बैठते हैं, कैसे बैठते हैं? ऐसे ही बैठते हैं। अब अच्छा देखो बात समझिए, बैठते कैसे हैं? सब लोग बैठ गए इस तरह से, इधर फेस करके बैठ गए, ऐसे बैठ जाते हैं, समझ रहे हैं? और भी बहुत तरीके हैं बैठने के। लाइन से बैठ गए, ये कब बैठते हैं? जब खाना खाते हैं तब बैठते हैं ऐसे, ठीक है, समझ रहे हैं। अच्छा जब घर का जो डाइनिंग टेबल होता है जहाँ पे हम खाना खाते हैं, वो कई घरों में तो गोल होता है, कुछ घरों में किस तरह से होता है? इस तरह से होता है, स्क्वायर शेप में जिसे कह सकते हैं, रेक्टेंगुलर शेप में जिसे कह सकते हैं। यानी कि रेक्टेंगुलर शेप का मतलब हो गया कि आयताकार, ठीक है। स्क्वायर शेप का मतलब हो गया कि वर्गाकार, ठीक है। तो यहाँ पर लोग बैठ जाते हैं, ठीक है, या फिर ऐसे भी तो बैठ सकते हैं, बैठने के ऊपर डिपेंड करता है, वो कॉर्नर पे बैठे हुए हैं या वो आ, साइड पे बैठे हैं, तो वो अलग डिपेंड करता है। फिलहाल मैं यहाँ पे सर्कल पढ़ने जा रहा हूँ, उसके बारे में आपको बताऊंगा यहाँ पे। हालांकि ये दोनों चीज़ें एक ही होने वाली हैं आपकी, कि स्क्वायर बेस्ड क्वेश्चन भी हम यहीं पर डिस्कस कर लेंगे और सर्कल वाले जो क्वेश्चन है वो भी हम यहीं पर डिस्कस कर लेंगे। लाइन वाले के लिए अलग वीडियोज हैं तो आपको पता है, ठीक है। चलिए सर्कल में आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। देखिए क्वेश्चंस कैसे बन सकते हैं पहले वो देखिए। सबसे पहले तो क्वेश्चन इस तरह से बन सकते हैं कि केवल आपको पर्सन ही पर्सन दिया हो, like A B C D E F G, Ram Rahim Mohan Sohan Shyam, कुछ भी नाम दिए गए। दूसरे टाइप का हो सकता है, पहला हो गया कि ओनली नेम आपको दे दिया गया, दूसरा प्लस वेरिएबल भी आ सकता है, प्लस वेरिएबल भी आ सकता है, ठीक है। कोई शहर का नाम दे दिया, किसी सब्जेक्ट का नाम दे दिया, किसी मिठाई का नाम दे दिया, किसी कलर का नाम दे दिया, कुछ भी दे सकता है दोस्तों। थर्ड, जहाँ पर दो वेरिएबल दे दिए, पर्सन भी दे दिया, कलर भी दे दिया, शहर भी दे दिया। फोर्थ, देखो फोर्थ वाले पे बहुत ही ध्यान रखना कि कुछ बच्चों को हो सकता है कंप्लेंट हो, ठीक है, समझिए मेरी बात को बच्चों। एक आता है sitting arrangement plus B R. B R का मतलब होता है ब्लड रिलेशन। जब आपसे कहा जाता है कि ए जो है वो बी की माँ है और सी के भाई के राइट में सेकंड नंबर पर बैठी है, इस तरह का क्वेश्चंस भी आपका यहाँ पर आता है। यानी कि ब्लड रिलेशन जो हमने पढ़ा था ना, उसका इंपॉर्टेंस है वो यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा है।
ठीक है, काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन से होते हैं, इसलिए मैं सिटिंग प्लस बी आर के अलग ही वीडियोज़ बनाऊंगा, ठीक है। मैं उनको ना तो देखो लाइन वाले में भी आते हैं, स्क्वायर वाले में भी आते हैं, सर्कल वाले में भी आते हैं। ना तो मैं लाइन वाले में मैंने पढ़ाया है, ना मैं सर्कल वाले में पढ़ा रहा हूँ, ना मैं स्क्वायर वाले में पढ़ाऊँगा। मैं इनके लिए अलग ही वीडियो बनाऊंगा जहाँ पर क्लियरली लिखा होगा sitting arrangement with blood relation, ठीक है। परेशान होने की, हैरान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सारे टॉपिक्स मैं आपके यहाँ पे कवर करवाने वाला हूँ, ठीक है भैया, ये समझ में आ गया। चलो अब मैं आपको बताता हूँ टाइप ऑफ क्वेश्चंस कि किस टाइप ऑफ क्वेश्चन नहीं, टाइप ऑफ सिटिंग की किस किस तरह से लोग बैठते हैं। देखो जनरली जो लोग बैठते हैं वो कैसे बैठ जाते हैं, सबका फेस अंदर होता है, इस तरह से बैठ जाते हैं। दूसरा तरीका ये होता है कि हो सकता है बच्चों सब लोगों का फेस कहाँ हो, बाहर हो, इस तरह से हो सकता है। तीसरा टाइप दोस्तों क्या हो सकता है, तीसरा टाइप ये हो सकता है कुछ लोग अंदर देख रहे हैं, कुछ लोग बाहर देख रहे हैं, कुछ लोग अंदर देख रहे हैं, कुछ लोग बाहर देख रहे हैं, कुछ लोग बाहर देख रहे हैं, कुछ लोग अंदर देख रहे हैं। ये भी टाइप आपका हो सकता है। आपको हमारी बात समझ में आ रही है? तीन type, all are facing outside, all are facing inside, some हैं वो इन हैं, सम हैं वो आउटसाइड फेस उनका किए हुए हैं, ठीक है। आपको समझ में आ गया। अब देखिए कि डिफरेंस क्या होगा। मेरी बात को आप ध्यान से समझिएगा दोस्तों, क्योंकि कुछ बच्चों को प्रॉब्लम जो होने वाली यहीं पर होने वाली है कि उन्हें राइट और लेफ्ट समझ में नहीं आएंगे। देखो सपोज that आपका फेस इनसाइड है, आपका फेस कहाँ पे इनसाइड है, ठीक है, यहाँ पर ए बैठा हुआ है। यदि आपको ये बेसिक समझ में आ गया, टाइम यहाँ पे लगेगा, ठीक है। जो बच्चे, जिन बच्चों को ये आता है, ठीक है, लेफ्ट राइट का जिनका कन्फ्यूजन नहीं है, वो इस वीडियो को स्किप करके आगे आप देख लीजिएगा, ठीक है। जिन बच्चों को बेसिक से सीखना है वो यहाँ पर है। देखिए ए यहाँ पर आ गया। अब ए का फेस कहाँ पे, फिलहाल की कंडीशन में अगर देखा जाए तो सेंटर की ओर है। दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू से आप ये भी कह सकते हैं सर नॉर्थ की तरफ है, बिल्कुल कह सकते हैं, लेकिन हमेशा नहीं, फिलहाल समझने के लिए मैं आपको कह रहा हूँ। तो बच्चों इधर जो होगा वो आपका क्या होगा, राइट बिल्कुल सही है, और इधर आपका क्या हो जाएगा, लेफ्ट आपका हो जाएगा, ठीक है। आपको मेरी बात समझ में आ गई, ठीक है। ऐसे ही इस लाइन में बहुत सारे लोग बैठे हैं, ठीक है, इस तरह से तीन और तीन छः और दो आठ लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं, ठीक है। अगर मैं आपसे ये कहता हूँ, समझिए मेरी बात को, देखो मैं अगर आपसे कहता हूँ कि बी जो है वो ए के राइट में फोर नंबर पे बैठा है, कहाँ पर बैठा है, फोर नहीं सेकंड नंबर पे बैठा है, कहाँ बैठा है, ए के राइट में सेकंड नंबर पर। तो ए का राइट कहाँ होगा, जिधर आपका राइट है, जिधर आपका राइट, तो आपका राइट किधर है, आपका राइट इधर है। तो इसके राइट में एक पोजीशन ये छोड़ोगे और दूसरी पोजीशन पे कौन आ जाएगा, यहाँ पर बी आ जाएगा। आप हमारी बात समझ रहे हैं ना, कौन आ जाएगा बच्चों, बी आ जाएगा। वहीं पर यदि लेफ्ट कहा होता तो आपका यहाँ पर आ जाता, ठीक है। दूसरी बात यहाँ पे क्या हो जाती है कि मान लीजिए आपको ना तो राइट दिया है ना ही आपको लेफ्ट दिया है। आपसे कहा कि बी जो है, ए, बी जो है वो ए से दूसरे स्थान पर बैठा है, तो बच्चों ए से दूसरे स्थान पर तो दोनों तरफ हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है और यहाँ भी हो सकता है। जब आपको जैसे मान लो इस तरह से लिखा हुआ आता है, देखो मैं और समझाता हूँ आपको। देखिए यदि कहा कि ए और बी के बीच में दो लोग बैठे हुए हैं, ए और बी के बीच में कितने लोग बैठे हैं, दो लोग बैठे हैं, तो दो लोग तो कहीं भी हो सकते हैं दोस्तों। तो बी यहाँ भी आ सकता है और इधर से काउंट करेंगे तो इधर से काउंट करेंगे तो आपका बी यहाँ भी आ सकता है। आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी, ठीक है। तीसरी बात की तरफ मैं आपका ध्यान चाहूँगा, वो ये होगा, देखिए ए यहाँ पे रखा हुआ है, ठीक है, ए का राइट लेफ्ट आपको पता चल गया। आप कहेंगे सर कि मान लो कोई पर्सन इधर बैठा तो इसका लेफ्ट किधर होगा, इसका राइट किधर होगा। ध्यान से समझिए बच्चों, मैं यहाँ पे लिख भी दे रहा हूँ, आप उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, चाहे आप उसे नोट कर लीजिएगा। वो क्या है देखिए, देखिए जब कभी भी आपका फेस इनसाइड है, जब कभी भी आपका फेस क्या है, इनसाइड है, जब आपका फेस कहाँ है, फेस आपका इनसाइड हो, इनसाइड का मतलब अंदर की तरफ जब आप देख रहे हैं, इनसाइड अंदर की तरफ आप जब आप देख रहे हैं तो बच्चों आपका क्लॉकवाइज डायरेक्शन में क्या होता है, लेफ्ट होता है। क्या होता है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लेफ्ट होता है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आपका होता है राइट। एंटी क्लॉकवाइज का मतलब होता है घड़ी की विपरीत दिशा, घड़ी इस तरह से विपरीत दिशा हो गई घड़ी की, उधर आपका राइट होता है, और क्लॉकवाइज जो डायरेक्शन है उधर आपका क्या होता है, लेफ्ट। लेफ्ट राइट में अगर आपको कन्फ्यूजन है, ठीक है, लेफ्ट को कहते हैं दोस्तों बायां, राइट को कहते हैं दायां, लेफ्ट को क्या कहते हैं बायां, राइट को क्या कहते हैं दायां कहते हैं। इस बात का ख्याल आप लोग रखिएगा। आपको बात समझ में आ गई, ठीक है ना। चलिए अब यहाँ पे हम क्या करते हैं दोस्तों, अब यदि मैं आपसे कहूँगा, देखिए, और ऐसा भी ज़रूरी नहीं है कि आप किसी भी पर्सन को आप सबसे पहले यहीं पर बिठाएं नीचे, आप कहीं भी बिठाइए पूरे सर्कल में। एक को आप यहाँ बिठा दिए, चलो मैंने एक को यहाँ बिठाया, और मेरे से कहा गया कि सी जो है वो ए के राइट में थर्ड नंबर पर है, ए के राइट में थर्ड नंबर पर। तो यहाँ से मैं समझता हूँ कि ए के राइट में थर्ड नंबर पर क्या होगा। तो देखो थर्ड नंबर पर जब आया तो देखो ए कहाँ देख रहा है, अंदर देख रहा है, और अंदर जब देखता है तो उसका जो राइट होता है बच्चों एंटी क्लॉकवाइज होता है। एंटी क्लॉकवाइज मतलब घड़ी की उल्टी दिशा में। तो ए का राइट कहाँ हो जाएगा, इधर हो जाएगा, ठीक है। स्टार्टिंग इनिशियल फेज पे जब आप सीख रहे हैं तो आप ऐसे भी रख सकते हैं यहाँ पर कि सर इधर इसका लेफ्ट हो जाएगा, इधर इसका राइट हो जाएगा, ठीक है, एक बार, ठीक है, आपको आसानी भी रहेगी। एक यहाँ पर लिख लीजिए कि सर इधर लेफ्ट हो जाएगा, इधर राइट हो जाएगा, कि सर इधर लेफ्ट हो जाएगा, इधर राइट हो जाएगा। यानी इधर जब आप घूम रहे हो, ऐसे जब आप घूम रहे हो ना तो आप लेफ्ट जा रहे हो, कहाँ जा रहे हैं, लेफ्ट हम जा रहे हैं, ठीक है। तो ए के राइट में थर्ड, तो बच्चों एक यहाँ पे है तो ए का एक राइट हो गया, ए का दो राइट हो गया, ए का तीन राइट, यहाँ पे कौन आ जाएगा, सी आ जाएगा। आप हमारी बात को समझ रहे हैं ना, क्लियर है सबको? बेसिक्स पता लग गए कि लेफ्ट कहाँ होता है, राइट कहाँ होता है, ठीक है। अब और ज़्यादा जो आप सीखने वाले हो वो कहाँ से सीखोगे, क्वेश्चन से। चलिए विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम हम चलते हैं कहाँ पर, सीधा क्वेश्चन की तरफ। चलिए यहाँ पर लिखा है study the following information carefully and answer the question given below, ठीक है। A B C D E F G H are sitting around a circular table facing at the centre, facing at the centre, ठीक है। देखो A B C D E F G H are sitting around a circular facing at the centre, ठीक है। कितने लोग बैठे हैं? A B C D E F G H कितने लोग हैं? आठ। तो देखो आठ लोगों को आप बिठा लीजिए, बैठ गए। अब कुछ बच्चे कहेंगे सर सर्कल दिया हुआ है, आपने सर्कल में तो बिठाया नहीं, तो बच्चों ऐसी कोई बात नहीं है, ठीक है। आठ लोग बैठे हैं, सर्कल तो बन गई है, देखो सर्कल बन गई है, ठीक है, समझ में आ गया, बन गई सर्कल। तो यहाँ पर लिखा है कि B is second to the right of D. कहाँ पे है बी, कहाँ पे बच्चों? Second to the right of D. देखो मैं बहुत ही आसान मेथड से बता रहा हूँ, समझो पहले। बी इज सेकंड, बी कहाँ पर है? सेकंड नंबर पर है। ज़्यादा मत पढ़ो, इतना पढ़ो, B is second, B second number पर है। कहाँ से? To the right of D, D के राइट में सेकंड नंबर पर। तो मैं आपसे कहूँगा जाइए और डी के राइट में सेकंड पर बी को बैठा दीजिए। लेकिन बात यह आती है कि सर डी कहाँ है, डी को कहाँ बिठाएं सर? सर ये तो हमें पता लग गया कि जो बी है वो सेकंड राइट में है किसके, डी के। ये लो सर, बी है वो सेकंड राइट में डी के, लेकिन मैं डी को कहाँ बिठाऊं? बी है तो आप कहीं भी बिठा दीजिए, तो आप उसे कहीं भी बिठा दीजिए। मैंने डी को यहाँ बिठा दिया, ठीक है, आप कहीं भी आप बिठाओगे आंसर आपको वही आएगा, ठीक है। तो B is second to the right. अब बच्चों राइट कहाँ होगा इसका बताओ? फेस इनसाइड है तो राइट कहाँ होता है? फेस इनसाइड है तो राइट होता है एंटी क्लॉकवाइज। तो B is second to the right of D, तो बी यहाँ पे आ गया, ठीक है। हु, अब यहाँ पर हु किसके लिए आया है? देखो जब मैंने आपको पढ़ाया था पहले, तो पहले भी मैंने आपको बताया था ऑर्डर एंड रैंकिंग जब चल रहा था कि हु किसके लिए आता है, ब्लड रिलेशन जब आया तो वहाँ भी मैंने आपको बताया था। हु जो डिनोट कर रहा है बच्चों, who just पहले वाले को डिनोट कर रहा है। हिंदी में अगर मैं इसे समझाऊं तो यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि B is second to the right of D, B है वो डी के दाएँ दूसरे स्थान पर बैठा हुआ है जो कि तीन राइट में है किसके, एफ के। अब हु यहाँ पे कौन हो गया, डी हो गया। तो हु के जस्ट पहले वाला जो लेटर है वो यहाँ पे डी है, तो डी इसको रिप्रेजेंट कर रहा है। आप हु की जगह डी भी पढ़ सकते हैं। कैसे पढ़ोगे? D is third to the right of F. D कहाँ पर है? थर्ड राइट में है किसके, एफ के। इस तरह से देखो, यहाँ पर मैं हिंट भी लिख रहा हूँ आपको समझाने के लिए। बच्चों डी जो है वो कहाँ पर है, एफ के थर्ड राइट में है।
तो ये सबको पता है। अच्छा, अगर मैं आपके लेफ्ट में हूँ तो आप मेरे कहाँ हो? राइट में। कब? जब अपन दोनों का फेस सेम डायरेक्शन। वापस समझो, आप और आपके भाई बैठे हुए हैं, आप और आपके दोस्त बैठे हैं, दोनों का फेस एक ही डायरेक्शन में है, दोनों सामने देख रहे हैं। तो आपका दोस्त आपके कहाँ है? लेफ्ट में। तो आप दोस्त के कहाँ पर हुए? राइट में हुए कि नहीं हुए? हुए ना। तो यहाँ समझो, D is third to the right of F, D is third to the right of F, ठीक है। तो डी को आपको कहाँ बैठाना है? एफ के थर्ड राइट में बैठाना है, ठीक है। डी को कहाँ बैठाना है? एफ के थर्ड राइट में। तो एफ कहाँ आ जाएगा? एफ आपका यहाँ आ जाएगा। अब देखो, कभी भी क्या करना है, प्लेस करने के बाद में एक बार चेक करके जरूर देख लीजिए कि आपने सही बैठाया है क्या। बच्चों देखो, एफ, एफ का राइट कहाँ है? इधर, एंटी क्लॉकवाइज, तो बिल्कुल सही है। वन टू थ्री यहाँ पे आ गया, ठीक है। D is third to the right of F और B is second to the right of D. समझ में आ गया? चलो अब फिर यहाँ पे है C is second, C is second to the left of A. C कहाँ पर है? C is second to the left of A, इस तरह से, ठीक है। Who is second to the left of F, अब हु किसके लिए आया यहाँ पर? ए के लिए। ए कहाँ पर है? Second to the left of F, कहाँ पे है? Second to the left of F, ठीक है। A is second to the left of F. तो एफ तो आपका पहले से रखा हुआ है, सारे लोग कहाँ देख रहे हैं? अंदर देख रहे हैं। चलो मैंने यहाँ पे साइन नहीं लगाया, लेकिन हाँ पहला तो हम अंदर ही देख रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग हम कर रहे थे, ठीक है। A is second to the left, बच्चों एफ यहाँ पर है तो लेफ्ट कहाँ होगा? इधर होगा। इससे सेकंड लेफ्ट में ए है, ए आ गया। अब ए जब बैठ गया तो आप सी को बिठाइए, कैसे? कि C is second, C is second to the left of A. बच्चों ए का लेफ्ट कहाँ होगा? ए का लेफ्ट इधर होगा, यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका? सी आ जाएगा। समझ में आ गया? ठीक है, क्लियर है। C is second to the left of A, ठीक है। अब है यहाँ पर देखो कितने पोजीशन बच रही है, वन टू थ्री फोर। आपसे कहा जा रहा है G is third to the right of E. क्या कहा जा रहा है? G is third to the right of E. अगर मैं इसको हिंट में लिखूं बच्चों तो कैसे लिखूंगा बताओ? G is third to the right of E, इस तरह से लिखूंगा नहीं लिखूंगा? बेसिक राइट लेफ्ट में यूज कर रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो ई के थर्ड राइट में कौन है? जी है। ई के थर्ड राइट में कौन है यहाँ पर? जी है। आपको समझ में आ गया, ई के थर्ड राइट में कौन है? जी। तो देखो बच्चों यहाँ पर आपने डी को बिठा दिया, आपने सी को बिठा दिया, आपने बी को यहाँ पर बिठा दिया और आपने यहाँ पर ए को बिठा दिया, एफ को बिठा दिया। तो अब आपको ऐसी जगह ढूंढनी है जहां पर आप ई और जी के बीच में दो लोगों को बिठा सकें। तो देखो एक जगह तो ये रही, मैं कुछ यहाँ से इरेज कर रहा हूँ, कुछ रफ में यहाँ से कर रहा हूँ ताकि कुछ चीज़ें क्लियर हो जाएं, ठीक है।
ठीक है, क्लियर है? देखिए यहाँ पर एक तो ये दो जगह खाली हैं लगातार, लेकिन इनको आप यहाँ पर ई और जी को आप बिठा नहीं सकते। क्यों नहीं बिठा सकते? क्योंकि ई और जी के बीच में कितने परसेंट चाहिए आपको? दो परसेंट चाहिए। ठीक है, चलो तो यहाँ से दोनों की पोजीशन कैंसिल हो गई, यहाँ तो ई जी नहीं आ सकते। ठीक है, फिर एक और जगह खाली है, मैं आपको बताना चाहूँगा, एक ये जगह खाली है, यहाँ बिठा सकते हो दोनों को? नहीं बिठा सकते, क्योंकि यहाँ पे इनके बीच में एक पर्सन आया है। तभी किसी के दिमाग में ये बात आ रही होगी कि सर यहाँ मत बिठाइए, सर आप यहाँ बिठाइए तो बहुत हद तक सही हो जाएगा, सर एक को यहाँ बिठा दीजिए, एक को यहाँ बिठा दीजिए। ठीक है, समझ में आ गया। अब ई के राइट में जी बैठा है, G is third to the right of E. बच्चों पहले ई बैठेगा और ई के राइट में कौन बैठेगा? जी बैठेगा। तो देखो मैं बहुत अच्छा सही तरीके से आपको समझा रहा हूँ, देखो समझने की कोशिश कीजिएगा। G is third to the right of E, मान लो मैंने यहाँ पे जी बिठा दिया और यहाँ पे ई बिठा दिया। अब आप देखो जी कहाँ पे है? एक दो और तीन लेफ्ट में हो गया है तो, क्योंकि क्लॉकवाइज तो क्या होता है आपका लेफ्ट होता है, क्लॉकवाइज आपका क्या होता है लेफ्ट, गलत हो गया। जबकि जी तो कहाँ है राइट में है, किसके ई के, तो ये आपने गलत बिठाया है। सही क्या होगा बताइए, सही आपका क्या होगा फिर बताओ। तो E is, G is third to the right of E, तो जी यहाँ पे आएगा, ई आपका क्लियरली यहाँ पे आ जाएगा। समझ में आपको आ गया? ठीक है, फिर पूछा आपसे जा रहा है कि अच्छा एक पर्सन और रह गया, खाली जगह किसकी रहेगी बताओ। अब जो बच गया जिसका नाम नहीं आया वो यहाँ पर आ जाएगा। A B C D E F G H का नाम नहीं आया तो एच आपका यहाँ पर हम प्लेस कर देंगे। ठीक है, क्लियर है सबको, समझ में आ गया? ठीक है, चलो अब बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ कि क्वेश्चन क्या है। देखो क्वेश्चन है in which of the following combination is the first person sitting between second and third. ऐसे क्वेश्चन में बहुत से बच्चों को तो ऐसे क्वेश्चन समझ में ही नहीं आते कि सर पूछना क्या चाह रहा है। देखो in which of the combination, बच्चों हमारे यहाँ पर पाँच कॉम्बिनेशन, चार कॉम्बिनेशन दिए हुए हैं। अब इनमें से ये कहना क्या चाह रहा है, देखो आपसे कह रहा है in which of the combination, इनमें से कौन से कॉम्बिनेशन में फर्स्ट पर्सन, फर्स्ट पर्सन जो है जी एफ ई या ए, फर्स्ट पर्सन जो है वो बाकी के दो के बीच में बैठा है। आपको देखना है क्या जी सी और डी के बीच में बैठा है, क्या एफ जी और एच के बीच में बैठा है, क्या ई एफ और एच के बीच में बैठा है, या ए बी और ई के बीच में बैठा है। क्लियर है? फर्स्ट से देखते हैं क्या बच्चों जी सी और डी के बीच में बैठा है। देखो क्या जी सी और डी के बीच में बैठा है, क्या जी है वो सी और डी के बीच में बैठा है क्या? नहीं बैठा, जी तो एच और डी के बीच में बैठा है। तो ये आपका क्या हो गया, रॉन्ग हो गया।
आगे चलिए, अगले उस पर एफ़ जी और एच के बीच में बैठा है क्या? देखिए, क्या एफ़ आपका जी और एच के बीच में बैठा है देखो तो एफ़ आपका ये रहा दोस्तों, क्या ये जी और एच के बीच में बैठा है? नहीं बच्चों, ये तो ई और एच के बीच में बैठा है। ये तो ई और एच के बीच में बैठा हुआ है, ये तो आपका नहीं सही होगा ना, ये आपका गलत हो गया। आगे जब चलते हैं यहाँ पर तो यहाँ पर क्या है? एफ़ ई जो है वो एफ़ एच के बीच में बैठा है। ई है वो एफ़ एच के बीच में बैठा है। ई है वो एफ़ एच के बीच में बैठा है कि नहीं? बिल्कुल नहीं, क्योंकि ई तो बैठा है एफ़ और ए के बीच में। ई तो कहाँ बैठा है? एफ़ और ए के बीच में बैठा है। तो ये भी आपका गलत हो गया। अगले पर आइए, ए बी और ई के बीच में बैठा है क्या? तो बच्चों बिल्कुल, ए जो है वो ई और बी के बीच में बैठा है। देखो वहाँ भी ये दिया गया कि ई ए है वो बी और ई के बीच में बैठा है। बिल्कुल यहाँ पर ए है वो बी और ई के बीच में बैठा है। सो दोस्तों आपका जो आंसर यहाँ से निकल के आ जाएगा वो फोर नंबर का ऑप्शन जो आपका है वो will be this will be your correct answer. तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ऐसे क्वेश्चंस को बहुत ध्यान से आपको करने होते हैं, ठीक है। कुछ बच्चों को समझ में नहीं आते तो समझ लिए क्वेश्चन। देखो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ोगे तो सारी बात आपको क्लियर हो जाएंगी, क्वेश्चन आपसे कहना क्या चाहता है। चलिए, who sit third right of H, third right of H. पहले तो एच देखो एच कहाँ है, फिर एच के राइट में जाओ और राइट में जाके तीन राइट जाओ, ठीक है, एच के थर्ड राइट में, ठीक है। एच ये रहा यहाँ पर, एच का राइट कहाँ होगा? एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। वन टू थ्री, कौन आ गया? सी आ गया। एक राइट, दो राइट, फर्स्ट राइट में जी बैठा है, इमीडिएट राइट में जी बैठा है, फिर उसके बाद में सेकंड राइट में डी बैठा है, थर्ड राइट में एच के बैठा है सी। आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? सी आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन भी सी है और वैसे भी आंसर सी है। कभी कभी क्या होता है एग्जाम में कि हमारे ध्यान में रहता है सर सी है, सी है, सी है, और हम ऑप्शन नंबर सी टिक कर देते हैं, और कई बार सी पर डी लिखा होता है। इस बात का थोड़ा ख्याल रखिए। Who is sitting to the immediate right of A, A के इमीडिएट राइट में कौन बैठा है दोस्तों आपको बताना है। ऑप्शन नंबर, क्वेश्चन नंबर तीन पढ़िए। Who is sitting immediate right of A, immediate right of बैठा है आपका ई बैठा है, क्योंकि राइट आपका होता है एंटी क्लॉकवाइज, ई भी यहाँ पर बैठा हुआ है, ठीक है। सो ई आपका क्या हो जाएगा? बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। What is H position with respect to B, H की पोजीशन क्या है बी के रिस्पेक्ट में, एच की पोजीशन क्या है बी के रिस्पेक्ट में, ये आपको बतानी है। What is the H position with respect to B, ठीक है। अच्छा तो यहाँ पर देखेंगे राइट से भी है लेफ्ट से भी है, हम दोनों तरफ से यहाँ पर देख लेते हैं, ठीक है। एच की पोजीशन बी के रिस्पेक्ट में, ठीक है, एच की पोजीशन बी के रिस्पेक्ट में बतानी है, ठीक है। तो एच की यदि बात करें तो बच्चों एच जो है ना, यहाँ पे मुझे इंक चेंज करनी पड़ेगी, क्यों करनी पड़ेगी वो आप खुद देखेंगे थोड़ी देर में। देखो क्योंकि भैया बी और एच दोनों आमने सामने हैं। अब आमने सामने है तो चाहे आप लेफ्ट से काउंट कर लो या राइट से आप काउंट कर लो, वो चौथे नंबर पे आएगा।
कहाँ पे आएगा? फोर्थ नंबर पर। बी के फोर्थ राइट में एच है और बी के फोर्थ राइट में भी आ, क्या है? एच है। तो देखो आपके पास ऑप्शन है क्या? फिफ्थ वाला गलत हो गया, थर्ड वाला गलत हो गया, फिफ्थ वाला गलत हो गया, थर्ड वाला गलत हो गया, fourth to the left, fourth to the left of सही है। यदि ऑप्शन में होता, मान लो fifth to the sorry fourth to the right, वो भी आपका सही होता, लेकिन दोनों ऑप्शन कभी भी साथ में नहीं आते। और दोनों ऑप्शन जब साथ में आते तो एक और भी ऑप्शन आपका साथ में आता, वो ऑप्शन ये होता कि बोथ, ठीक है, बोथ आर करेक्ट, ठीक है। ऑप्शन नंबर जैसे ए में होता राइट, ऑप्शन नंबर बी में होता लेफ्ट, ठीक है, और तो फिर थर्ड ऑप्शन क्या आता है, both first and second option is correct, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अगला आपसे पूछा गया, who is sitting to the immediate left of G, G के इमीडिएट लेफ्ट में कौन है, who is sitting to the immediate left of G, G के इमीडिएट लेफ्ट में कौन बैठा है, हमारे दोस्त हमें बताएंगे कौन बैठा है। जी के इमीडिएट लेफ्ट में बैठा है एच, कौन बैठा हुआ है, एच यहाँ पर बैठा हुआ है। क्लियर है सबको, समझ में आ गया, एच यहाँ पर बैठा हुआ है, आंसर आप टिक कर दीजिए एच। क्लियर है सबको, समझ में आ गया, तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा एच। इस तरह से यहाँ पर आपके पांच क्वेश्चन हो गए, हालांकि थ्री यहाँ पर लिखा था, फाइव मिस्टेक, फाइव आप यहाँ पर लिख लीजिए, ठीक है। पांच क्वेश्चन बेसिक थोड़ा थोड़ा समझ में आया। देखो मैं आपको बता रहा हूँ कि आपके रीजनिंग के लिहाज से यदि मैं आपको बताऊँ तो बच्चों आपके देखो मैं आपको स्ट्रक्चर बताता हूँ एग्जाम का। एग्जाम के स्ट्रक्चर में बीस नंबर का आपका सिटिंग और पजल आता है। पजल मैं ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ, ठीक है। सिटिंग की यदि बात करूँ दो तरह के आते हैं, एक तो लाइन वाला आता है और एक या तो सर्कल या स्क्वायर वाला आता है, ठीक है। स्क्वायर वाले में या सर्कल वाले में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, लेफ्ट राइट उसी तरीके से होते हैं, बस जो सर्कल है वो कन्वर्ट होके रेक्टेंगुलर में चला जाता है या फिर स्क्वायर शेप में चला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बहुत ध्यान से पढ़ना है और बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस भी करनी है, क्योंकि फिक्स है पाँच नंबर का आने वाला है। ऐसा टॉपिक नहीं है कि सर पता नहीं आएगा नहीं आएगा, फिक्स है आपके एग्जाम में आने वाला है, ठीक है। समझ में आ गया। चलिए खैर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ यहाँ पर। तो ये है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, सिक्स टू टेन यानी फाइव क्वेश्चन का एक सेट है, वो यहाँ पर है। देखिए मैं फिर से आपसे कह रहा हूँ कि क्वेश्चन बाय क्वेश्चन हमारा जो लेवल है वो इंक्रीज होता जाएगा, ठीक है। यहाँ पर क्या देखो पिछले क्वेश्चन में क्या था कि वहाँ पर आपको केवल और केवल पर्सन दिए गए थे, यहाँ पर चेंजेस क्या आया है कि यहाँ पर आपको साथ में क्या दिए गए हैं, आपको साथ में सब्जेक्ट उनके दिए हुए हैं। क्या दिए हुए हैं, सब्जेक्ट साथ में दिए हुए हैं। तो कहीं ना कहीं उससे थोड़े अपर लेवल का है और प्रीलिम्स लेवल का ये आपका क्वेश्चन है, ठीक है। PO प्री में भैया ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं, बता रहे हैं आपको, अच्छे से तैयारी कीजिए, अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए, डेफिनेटली सिलेक्शन आपका हो जाएगा। देखो चलिए बढ़ते हैं यहाँ पे क्वेश्चन तरफ की eight persons A B C D E F G H are sitting around a circular table facing inside the centre. बहुत बढ़िया है, सारे लोग एक ही डायरेक्शन में देख रहे हैं। संजीवनी होता है उन लोगों के लिए ये क्वेश्चन, कंफ्यूजन होता है थोड़ा वहाँ पर जहाँ पर कुछ लोग अंदर देख रहे हैं, कुछ लोग बाहर देख रहे हैं, लेकिन जब सारे लोग अंदर देख रहे हैं, सारे लोग बाहर देख रहे हैं, यानी कि आप किस्मत वाले हो, आपको ऐसा क्वेश्चन मिला है, ठीक है। चलिए कितने लोग हैं बच्चों, आठ लोग हैं, तो हम यहाँ पर आठ लोगों की सेटिंग बना देते हैं पहले।
क्लियर है सबको? यहाँ पर कहा गया C sit third to the right of A, A के थर्ड राइट में कौन बैठा है? सी। ए को आप यहाँ बैठाइए, इसके थर्ड राइट में सी को आप यहाँ बैठा दीजिए, ऐसे बैठाएँगे, ठीक है। C sit third to the right of A, देखो C sit third to the right of A, A के थर्ड राइट में कौन बैठा है? सी बैठा है। One person sit between C and who like English, ठीक है। सी और इंग्लिश के बीच में यहाँ पर कितने लोग बैठे हैं? दो लोग बैठे हैं, सॉरी वन पर्सन सिट। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, दो मुझे पॉसिबिलिटी बनानी पड़ेंगी जहाँ पर, क्योंकि इंग्लिश आपका दो तरफ आ सकता है आप सी के, ठीक है। Only one person sit between C and English, तो दोस्तों इंग्लिश आपका यहाँ भी आ सकता है, ठीक है। और दूसरी पॉसिबिलिटी जब मैं आपको बताता हूँ बना के, तो भैया जो आपका सी आपने यहाँ बैठा रखा है, यहाँ पर आपने ए को बैठा रखा है, इंग्लिश आपका यहाँ पे भी तो आ सकता है एक छोड़कर, इधर भी आ सकता है। आप समझ रहे हैं हमारी बात को ना, ठीक है, क्लियर है? हाँ, दोनों तरफ ही आ सकता है, बिल्कुल बिल्कुल दोनों तरफ ही आ सकता है, ठीक है। यहाँ पर क्या आ गया आपका, ओके सी आ गया, C sit third to the right of A और सी और ए के बीच में इंग्लिश बैठा हुआ है, एक छोड़ के, ठीक है, सॉरी सी और इंग्लिश के बीच में एक पर्सन बैठा हुआ है, ठीक है, ओके। फिर इसके बाद है three person sit between B and F, B और एफ के बीच में कितने लोग बैठे हैं? तीन बैठे हैं। बी और एफ के बीच में कितने लोग बैठे हैं? तीन लोग बैठे हैं। अब तीन लोगों के बैठने का मतलब क्या है, समझिए मेरी बात को पहले, कि बी और एफ के बीच में तीन लोग बैठे हैं दोस्तों, तो बी और एफ आमने सामने आ रहे होंगे। बी और एफ कहाँ आ रहे होंगे? आमने सामने बिल्कुल आ रहे होंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि देखो अगर आपसे मैं कहूँ कि सी और किसी पर्सन के बीच में तीन लोग बैठे हैं, ठीक है, तो देखो सी से आप बच्चों दोनों तरफ से आप जब काउंट करेंगे ना तो वो पर्सन यहीं पहुंचेगा यहाँ पे। अच्छा, सी और क्वेश्चन मार्क के बीच में कितने हैं बताओ, दोनों तरफ से आप काउंट कर लीजिए कितने लोग हैं, तीन ही लोग हैं। तो यहाँ पर बी और एफ के बीच की यदि बात की जा रही है कि उनके बीच में तीन लोग बैठे हैं, तो ये आप क्लियर मान के चलिए कि वो दोनों कहाँ पर आएंगे, एक दूसरे के आमने सामने आने वाले हैं, ठीक है। अब आमने सामने की यदि मैं बात करूँ तो देखो एक तो ये पॉसिबिलिटी बच रही है जहाँ पर वो लोग आ सकते हैं, और एक बच रही है ये वाली पॉसिबिलिटी जहाँ पर वो लोग आ सकते हैं, यानी एक तो ये पॉसिबिलिटी बच रही है, एक ये पॉसिबिलिटी बच रही है जहाँ पर बी और एफ आ सकते हैं, क्योंकि ए यहाँ पर तो आ नहीं सकते बी और एफ, क्यों? क्योंकि यहाँ तो कौन बैठा है, सामने सी बैठा है, क्योंकि बी और एफ तो दोनों ना ही यहाँ पे आ सकते हैं, नहीं आ सकते ना। तो यहाँ पर क्या है कि दोनों तरफ आपके पास प्लेस खाली होनी चाहिए जहाँ पर कि आप इन दोनों को बिठा पाएँ, किसको, बी और एफ को। ऐसे ही सेकंड कंडीशन में आपका हो जाएगा, वहाँ पर मैं बता नहीं रहा हूँ लेकिन वहाँ भी इस तरह से हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। One who like English and one who like economics are immediate neighbour. English वाले और इकोनॉमिक्स वाले क्या हैं, दोनों एक दूसरे के पड़ोसी हैं, ठीक है, समझ में आ गया। One who like English and one who like economics are immediate neighbour.
ठीक है, अब इकोनॉमिक्स कहाँ आ सकती है? इंग्लिश के दोनों तरफ आ सकती है, ठीक है। इकोनॉमिक्स आपकी यहाँ पे भी सीख, यहाँ पे भी आ सकती है, इकोनॉमिक्स यहाँ पे भी आ सकती है। सेम इधर बात करें तो इकोनॉमिक्स इधर भी आ सकती है और इधर भी आ सकती है, ठीक है। फिर कह रहा है one who like English and one who like economics are immediate neighbour, H like mathematics and sit third to the right of one who like economics. Economics के थर्ड राइट में एच मैथमेटिक्स बैठा हुआ है। कौन बैठा है? एच मैथमेटिक्स बैठा है। कहाँ पर? इकोनॉमिक्स के थर्ड राइट में। कहाँ बैठा है? इकोनॉमिक्स के थर्ड राइट में बैठा है। कौन? H mathematics. तो देखिए इकोनॉमिक्स के थर्ड राइट में मैथमेटिक्स को आप कहाँ बैठाओगे? सबसे पहले तो फर्स्ट कंडीशन हम लोग आ जाते हैं, या रफ भी साथ में यहाँ से भी हम कर देते हैं। चलिए पहले मैं बात करता हूँ मैं इकोनॉमिक्स की यहाँ पर रख के, क्योंकि फिक्स नहीं है तो मैं यहाँ पे इंक चेंज कर लेता हूँ ताकि आपको आसान रहे थोड़ी समझने में, ठीक है। इकोनॉमिक्स को मैंने इंग्लिश के पास यहाँ पे रख लिया और इकोनॉमिक्स को मैंने यहाँ पर रख करके एच लाइक मैथमेटिक्स, क्योंकि देखो ऊपर लिखा था वन who like English और इकोनॉमिक्स वाले दोनों एक दूसरे के नेबर हैं, और H like mathematics and sit third to the right of one who like economics. Economics के थर्ड राइट में कौन है? एच है। और एच को क्या पसंद है? एच को पसंद है मैथमेटिक्स। एच को क्या पसंद है? मैथमेटिक्स पसंद है। H like mathematics and sit third to the right of one who like economics. Economics जिसे पसंद है उसके थर्ड राइट में कौन बैठता है दोस्तों? कौन बैठता है? एच मैथमेटिक्स बैठता है। तो इकोनॉमिक्स अगर यहाँ पे है तो वन टू थ्री एच आपका यहाँ पे आ जाएगा, एच यहाँ पे तो मैथ आपका यहाँ पे आ जाएगा। अच्छा, एक कंडीशन दोस्तों ये और थी कि इकोनॉमिक्स को आप यहाँ भी रख सकते थे, और इकोनॉमिक्स को आप यहाँ पर जब रखते तो इसका थर्ड राइट जो हो जाके बनता वो बनता सी पर, ठीक है। सी पर आप यहाँ पे एच मैथ को रख नहीं पाते क्योंकि आप जहाँ पर सी पहले से बैठा है वहाँ पर एच की तो कोई पॉसिबिलिटी बनेगी ही नहीं, ठीक है। तो कहने का मेरा मतलब ये हुआ कि ये जो कंडीशन आपकी है यहाँ पर तो फिक्स है कि इकोनॉमिक्स यहाँ तो आने वाला नहीं है, इकोनॉमिक्स की अगर जगह बचती है तो इकोनॉमिक्स बिल्कुल यहाँ पे ही आएगा, ठीक है। तो इंक चेंज करके अब मैं फिक्स उसे कर देता हूँ क्योंकि फिक्स कंडीशन यहाँ पे बन गई है कि इकोनॉमिक्स जो है वो इधर आ जाएगा और इकोनॉमिक्स के वन टू थ्री यहाँ पर कौन आ जाएगा? एच आ जाएगा। और एच को सब्जेक्ट जो पसंद है वो कौन सा पसंद है? मैथ पसंद है, ठीक है। क्लियर है, समझ में आ गया। यहाँ की अगर मैं बात करूँ देखो इधर, तो इंग्लिश के अगर मैं यहाँ पे इकोनॉमिक्स को रख देता हूँ, ठीक है, इकोनॉमिक्स को अगर मैं यहाँ पे रख देता हूँ, इंक चेंज करना मैं भूल गया ना, चलिए इंक मैं चेंज कर लेता हूँ ताकि आसानी रहे आप लोगों को समझने में।
ओके, इकोनॉमिक्स को दोस्तों अगर हम यहाँ पे रख देंगे तो इसके कितने राइट में, थर्ड राइट में एच मैथमेटिक्स, तो वन टू थ्री राइट में एच मैथमेटिक्स यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया। और अगर मैं क्या करता हूँ यहाँ पर, अगर मैं इकोनॉमिक्स को यहाँ पर मैं रख देता हूँ तो इसके रिस्पेक्ट में एच मैथ यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। ये यहाँ पे मैंने ब्लैक और रेड का इस्तेमाल इसलिए किया है ताकि आपको पता रहे कि इकोनॉमिक्स के किस इकोनॉमिक्स के सापेक्ष में कौन सा एच बैठा हुआ है, ठीक है, समझ में आ गया। फिर इसके बाद है B sit to the immediate left of C. B कहाँ बैठा है? B sit immediate left of C. C के इमीडिएट लेफ्ट में कौन बैठा है? बी बैठा हुआ है, ठीक है। B sit immediate left of C, तो बी यहाँ पे आ गया आपका। B sit immediate left of C, B आपका यहाँ पे आ गया इकोनॉमिक्स में। कहाँ पे आ गया? इकोनॉमिक्स में आ गया। तो बी फिक्स हो गया, इधर फिक्स हो गया सी, यहाँ पे आपका फिक्स हो गया एच, यहाँ पे आपका फिक्स हो गया ए। और जैसे ही दोस्तों आपने बी को बैठाया तो आप एफ को भी बैठा सकते हैं, क्योंकि बी और एफ सामने बैठे हुए थे, ठीक है। तो एफ को आपने यहाँ पर बैठा दिया। यहीं पर यदि हम बात करें कौन से वाले की, आ, इस वाले में हम बात करें, यदि आपने बी को यहाँ बैठा दिया तो ये फिक्स हो गया कि इसके सामने कौन आएगा, यहाँ पर बी के सामने आने वाला है एफ। तो यहाँ पर फिक्स हो गया कि यहाँ पे एफ आएगा। एफ तो फिक्स है कि एफ तो यहीं आएगा, ठीक है, क्योंकि वहाँ पर क्लियरली मेंशन था कि B sit immediate left of C, C के इमीडिएट लेफ्ट में कौन बैठा है, बी बैठा है, बी के सामने कौन आ गया, एफ आ गया, ठीक है। यहाँ तक सब कुछ ठीक चल रहा है। इकोनॉमिक्स अभी भी आपका फिक्स नहीं है, क्योंकि अगर इकोनॉमिक्स ब्लैक वाला हुआ तो एच मैथ ब्लैक हो जाएगा, और इकोनॉमिक्स अगर रेड वाला हुआ तो एच मैथ रेड वाला हो जाएगा, ठीक है। फिर है one who like bio sit between one who like chemistry and geography. Chemistry और ज्योग्राफी के बीच में, ठीक है, one who like bio and sit between chemistry and geography, ठीक है। तो बायो किस किस के बीच में आ जाएगा, ज्योग्राफी और केमिस्ट्री, ठीक है। अच्छा, फर्स्ट वाले डायग्राम में कहाँ रख दोगे आप इसे बताइए। देखो मैं समझाता हूँ आपको। फिर है और कुछ है क्या, one who like physics and one who like geography are facing each other, okay ठीक है। यहाँ पे एक और यहाँ पे मजेदार बात यह है कि आपको बहुत सही तरीके की हिंट आ गई है कि one who like physics and one who like geography are facing at each other. बहुत सही मजेदार बात यह है कि देखो बच्चों, मैथ के सामने इंग्लिश आ गया तो ये वाली लाइन तो भर गई आपकी, इकोनॉमिक्स के सामने ये आ नहीं सकता क्योंकि उसने कहा है फिजिक्स और ज्योग्राफी जो है वो आमने सामने आने वाली हैं।
ठीक है, तो आपके सामने जो कंडीशन यहाँ पे बची है वो ये बची है, ठीक है, फिजिक्स और ज्योग्राफी आमने सामने आने वाले, तो एक तो आप यहाँ पे आपका आ सकता है सी के साथ, सी के यहाँ पे फिजिक्स ज्योग्राफी आमने सामने, एक आ सकता है ए के यहाँ पर, ठीक है। अच्छा, दूसरी बात ये कि बायो बीच में आने वाली है किसकी, ज्योग्राफी और केमिस्ट्री के। कहाँ पे देखो, ज्योग्राफी को हम रख के देखते हैं एक जगह पर, ठीक है। ज्योग्राफी को मान लिया हमने सी पर रख दिया, कहाँ पर रख दिया ज्योग्राफी को हमने, मैं यहाँ पे मुझे इंक चेंज करनी पड़ेगी तब जाके आपको, वरना सब कुछ एक ही इंक का हो जाएगा तो आपको प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। तो मैं यहाँ पे लेता हूँ इस तरह का कुछ, ये लेते हैं। चलिए, अगर मैं यहाँ पे ज्योग्राफी को ले लेता हूँ, यहाँ पर मैंने ज्योग्राफी ले लिया, ठीक है, तो ज्योग्राफी के सामने कौन हो जाएगा, यहाँ पर बन जाएगा आपका फिजिक्स बन जाएगा, और ज्योग्राफी और केमिस्ट्री के बीच में आपकी आ जाएगी बायो। तो ज्योग्राफी अगर यहाँ पे आ गया तो आप दोनों तरफ देख लीजिए क्या कहीं पर केमिस्ट्री का सिचुएशन बन सकता है, नहीं बन सकता, ठीक है, नहीं बन सकता तो क्या हो गया, ज्योग्राफी यहाँ से कैंसिल हो जाएगी। फर्स्ट वाली कंडीशन की मैं बात कर रहा हूँ, सेकंड वाली कंडीशन पर हमने मूव नहीं किया है, ठीक है। फर्स्ट वाले को बनाते हैं पहले, समझ में आपको आ गया ज्योग्राफी यहाँ पे पॉसिबल नहीं, क्योंकि देखो ज्योग्राफी के जस्ट पास में बायोलॉजी आएगा तो वो तो आ, आ जाएगा, लेकिन बायो के जस्ट पास में जो केमिस्ट्री आएगा उसके लिए यहाँ पर जगह नहीं है। तो ये कंडीशन है वो आपके यहाँ से कैंसिल हो जाएगी। सी पर ज्योग्राफी आपका नहीं आ सकता। ज्योग्राफी की जब हम बात करने जाते हैं, आगे जब हम चलते हैं तो ज्योग्राफी क्या आपका यहाँ पे आ सकता है क्या? यहाँ भी आपका ज्योग्राफी दोस्तों नहीं आ सकता, क्योंकि ज्योग्राफी के जस्ट पास में बायो है। तो यहाँ पर एक तरफ से देखें तो मैथ ऑलरेडी रखा हुआ है, दूसरी तरफ जब आप जाके देखोगे तो सी तो है, सी पे आप बायो रख सकते हैं, लेकिन बायो जो है केमिस्ट्री और ज्योग्राफी के बीच में है, तो आप यहाँ पे बायो रख देंगे तो आपका जो बायो है वो हो जाएगा ज्योग्राफी और इकोनॉमिक्स के बीच में। तो इस जगह पर भी आपका जो ज्योग्राफी है वो आपका पॉसिबल नहीं है, ज्योग्राफी आपका यहाँ से भी कैंसिल हो जाएगा। एच पर ऑलरेडी मैथ आ चुका है, वहाँ पर किसी भी कंडीशन आपका ज्योग्राफी आ नहीं सकता, ठीक है। तो आपने ज्योग्राफी पर कहाँ पे रख दिया, एफ पर रख दिया। क्या एफ पर आपका ज्योग्राफी आ सकता है? एफ पर आपका ज्योग्राफी आ सकता है दोस्तों? बिल्कुल, एफ पर आपका ज्योग्राफी आ सकता है। एफ पर आप ज्योग्राफी रख दीजिए, उसके उधर तो मैथ आ गया, खैर वहाँ तो आप जाइए ही मत। यहाँ पे आप बायो रख सकते हैं और यहाँ पर आप रख सकते हैं केमिस्ट्री को, रख सकते हैं ना आराम से, कोई प्रॉब्लम है आपको? नहीं प्रॉब्लम है ना, ठीक है। लेकिन बात यहाँ पे ये आ जाती है, सर हमें थोड़ा सा डाउट है, और वापस और आगे करके बताइए सर, क्या ज्योग्राफी यहाँ आ सकता है? सर क्या ज्योग्राफी यहाँ आ सकता है? बच्चों ज्योग्राफी यहाँ आ सकता है, आप खुद बताइए। ज्योग्राफी यहाँ पे आ जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। लेकिन क्या होगा, ज्योग्राफी के जस्ट पास में बायो आएगा तो दोनों तरफ बायो आ सकता है, लेकिन फिर बच्चों बायो के पास में क्या केमिस्ट्री नहीं आएगी, तो क्या होगा, यहाँ भी आपका नहीं आ सकता, ठीक है। और आगे जब मैं जाऊँ तो आपका बिल्कुल ज्योग्राफी ए पर भी आ सकता है, ठीक है, ए पर भी आ सकता है, ठीक है। तो देखो एफ पर आपका ज्योग्राफी क्यों नहीं आ सकता, कोई मुझे बताएगा? एफ पर देखो ज्योग्राफी की दो कंडीशन बनी है, ज्योग्राफी की दो कंडीशन बनी है, लेकिन क्या है कि एफ पर ज्योग्राफी नहीं आ सकता। क्यों? क्योंकि ज्योग्राफी के सामने क्या है, फिजिक्स है, ठीक है। तो एफ पर यदि आप ज्योग्राफी को प्लेस करते हैं उसके सामने आप फिजिक्स को नहीं रख पाएंगे क्योंकि वहाँ पर इकोनॉमिक्स ऑलरेडी प्लेस्ड है, ठीक है। तो आपको ज्योग्राफी जो रखनी पड़ेगी और आपको ज्योग्राफी प्लेस करनी पड़ेगी बच्चों ए पर। एफ पर आपकी आ जाएगी क्या, केमिस्ट्री। एफ पर जब आपकी केमिस्ट्री यहाँ पे आ जाएगी तो एफ और ए के बीच में क्या आ जाएगा आपका, बायोलॉजी सब्जेक्ट आ जाएगा, ठीक है। बायो आपका यहाँ पे आ गया। क्लियर है सबको? सब्जेक्ट की जब मैं बात करूँ तो यहाँ पर फिर है यहाँ पे कि ज्योग्राफी के सामने फिजिक्स आ जाएगा, तो बिल्कुल फिजिक्स आपका यहाँ पर आ जाएगा ज्योग्राफी के सामने। सब्जेक्ट की बात करें भैया तो केमिस्ट्री आपका हो गया, सब्जेक्ट कौन सा रहेगा बताइए? केमिस्ट्री हो गया, बायो, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, इंग्लिश आपका हो गया क्या? हाँ बिल्कुल हो गया। फिजिक्स हो गया, मैथमेटिक्स, सिविक्स एक रह गया। सी पर कौन आ जाएगा? सिविक्स आ जाएगा। क्लियर है? सी पर कौन आ गया? सिविक्स आ गया, ठीक है। अच्छा, लेकिन अभी भी दिक्कत कहाँ है कि अभी कुछ पर्सन है वो आपके नहीं बैठे हैं, ठीक है। पर्सन की मैं बात कर लेता हूँ एक बार यहाँ पर, तो एक पर्सन अभी यहाँ आना बाकी है, एक पर्सन यहाँ पर भी आना बाकी है और एक पर्सन यहाँ पर भी आना बाकी है। तीन पर्सन अभी बैठना बाकी है, ठीक है। लिखा हुआ है कि G and one who like physics are immediate neighbour. Physics वाला और जी दोनों इमीडिएट नेबर है। ये लो, सत्यानाश हो गया पूरे इसका सेटिंग का, क्योंकि वो कह रहा है जी और फिजिक्स वाले दोनों पड़ोसी हैं। क्या फिजिक्स के पास में कोई जगह खाली है? नहीं है। फिजिक्स के एक तरफ आ गया एच, एक तरफ आ गया सी, हो गया पूरा गलत, पूरा गलत हो गया। अब गलत हो गया तो इसमें ना तो आप कुछ कर सकते हो ना मैं कुछ कर सकता हूँ, ठीक है। आप क्या करेंगे, अब हम शुक्र था हम एक और पॉसिबिलिटी बना के चल रहे हैं, हम एक और पॉसिबिलिटी बना के चल रहे थे, तो वो पॉसिबिलिटी हमारे पास अभी सेफ है, हम उसके अकॉर्डिंग अब आगे चलते हैं, ठीक है। समझ में आ गया? चलिए भैया खैर चलते हैं वहाँ पर, ठीक है। कहाँ तक हमने कर लिया था? B sit immediate left of C, यहाँ तक हमने कर लिया था। इकोनॉमिक्स अभी भी आपका दो तरफ आ रहा है, तो यहाँ पर अब हम क्या करते हैं, इस इकोनॉमिक्स को हम एक को कैंसिल कर लेते हैं, एक को लेके चलते हैं, यदि गलत हुआ तो हम दूसरे को लेके चलेंगे। तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, ब्लैकिंग सेलेक्ट कर रहा हूँ और रेड वाले को हम हटा दे रहे हैं, रेड वाले को थोड़ी देर हटा दे रहे हैं, ठीक है, ठीक है। यानी कि फिर भी हम लिख दे रहे हैं कि यहाँ पर एक निशान एक छोड़ दे रहे हैं कि यहाँ पर इकोनॉमिक्स आ सकता था। कहाँ पर? यहाँ पर, यहाँ पर इकोनॉमिक्स आ सकता था, निशान छोड़ दे रहे हैं, ठीक है, ताकि जब पूरा गलत होगा तो हम यहीं से स्टार्ट करेंगे वापस से, ठीक है।
चलिए तो कहाँ पे आएँगे हम? ब्लैक इंक पर हम लोग आते हैं और ब्लैक इंक से प्लेस करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। चलिए भैया, इकोनॉमिक्स फिक्स हो गया, एच आपने मैथ को बिठा दिया। अब आप क्या करोगे बताइए? अब आपको बिठाना है ज्योग्राफी को, एच लाइक मैथमेटिक्स, और वो बिठा दिया यहाँ पर। One who like biology sit between one who like chemistry and geography, आपको बिठाना है, बिठाइए बताइए। ज्योग्राफी को आप कहाँ बिठाएँगे? ज्योग्राफी को जो आप बिठाएँगे, क्योंकि ज्योग्राफी के सामने क्या है, फिजिक्स है, और उसके लिए आपके पास से बताइए जगह कहाँ पर है। देखो यहाँ तो मैथ आ गया, मैथ के सामने ज्योग्राफी फिजिक्स नहीं आ सकते, क्योंकि देखो ज्योग्राफी और फिजिक्स एक दूसरे के आमने सामने हैं, दोनों ही एक दूसरे के आमने सामने हैं। तो ऐसी सिचुएशन में क्या होगा, क्या बनेगा? देखो मैथ यहाँ पे सी पर तो आपका ज्योग्राफी आ नहीं सकता क्योंकि उसके सामने मैथ है ऑलरेडी, ए पर भी नहीं आ सकता क्योंकि उसके सामने इकोनॉमिक्स है। तो क्या कोई ऐसी लाइन है, क्या कोई ऐसी लाइन है जहाँ पर आप प्लेस कर सकते हैं ज्योग्राफी फिजिक्स को? यहाँ पर नहीं आ सकती है, ठीक है, इधर नहीं आ सकती, तो केवल और केवल एक लाइन है दोस्तों जहाँ पर आप ज्योग्राफी को रख सकते हैं। अब देखो बात एक ये भी है कि ज्योग्राफी के जस्ट पास में बायो आएगी, तो आप एफ पर ज्योग्राफी को रख नहीं सकते क्योंकि इसके एक तरफ तो इंग्लिश है, एक तरफ आपका मैथ है। तो केवल और केवल एक कंडीशन आपकी बनती है जहाँ पर आप ज्योग्राफी को रख सकते हैं, आप रख सकते हैं ज्योग्राफी को बी पर। ज्योग्राफी को आप बी पर रखोगे, फिजिक्स आपका यहाँ पर आ जाएगा, फिजिक्स आपका यहाँ पर आ गया, ठीक है, समझ में आ गया, ओके। अब फिर इसके बाद क्या है, देखो यहाँ पर ये था कि ज्योग्राफी और केमिस्ट्री के बीच में बायो है, तो बच्चों केमिस्ट्री कहाँ आ जाएगी, यहाँ पर केमिस्ट्री ए पर आ जाएगी, यहाँ पर आपका क्या आ जाएगा, बायो आ जाएगा। तो geography, bio, chemistry, math, physics, English, eco, C पर आपकी सब्जेक्ट आ जाएगी बच्चों सिविक्स। कौन सी आ जाएगी, सी पर आपकी सब्जेक्ट आ जाएगी सिविक्स, या नागरिक शास्त्र आपकी कहाँ जाएगी, सी पर आ जाएगी। क्लियर है सबको? अब यहाँ पर पर्सन्स की जब मैं बात करने जाता हूँ तो पर्सन्स की पोजीशन के लिए हम बात करें तो भैया तो एक तो ये तो आपकी फिक्स हो गई थी पहले, ठीक है। यहाँ पे हम अभी क्या है कि इतना अधिकार हमें नहीं है यहाँ पर कि हम अभी इंक है या उसको वहाँ पे ये कर पाएँ, तो अभी हम क्या करते हैं उसे उसी रखते हैं, फिक्स वहाँ पे करते हैं, ठीक है। अभी एक पर्सन की प्लेस हमारे पास यहाँ पे रह रही है, एक पर्सन अभी यहाँ बैठेगा, ये पर्सन आपका फिक्स हो चुका है, इसको आप फिक्स कर दीजिए, और एक पर्सन आपका यहाँ पे पहले पहले बैठ चुका है एच। तो पर्सन कितने बैठना आपके पास बाकी है, तो पर्सन आपके पास बैठना अभी तीन बाकी है दोस्तों। कितने पर्सन आपके पास बैठना बाकी है, तीन ही पर्सन आपके पास बैठने हुए बाकी हैं, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर आप करेंगे क्या, ब्लैक पे आइए और बिठाइए। फिर आगे कहा गया है कि one who like physics and one who like geography are facing to each other, E sit third to the left of G and G and one who like physics are immediate neighbour. G और फिजिक्स क्या है, बिल्कुल एकदम दोस्त हैं, यानी पास बैठे हुए हैं। तो जी आपका कहाँ पे आ जाएगा, जी आपका आ जाएगा कहाँ पर, इंग्लिश में, क्योंकि जी फिजिक्स के पास बैठा हुआ है, ठीक है। और E sit third to the left of G, E कहाँ बैठा है, थर्ड लेफ्ट में। तो बच्चों जी का थर्ड लेफ्ट आप देखोगे तो वन टू थ्री, यहाँ पर तो कौन बैठा हुआ है, बी बैठा हुआ है। कौन बैठा हुआ है, बी बैठा हुआ है। यानी कि जगह ही नहीं बची है किसके लिए, बी के लिए आपके पास, sorry, E sit third to the left of G, G के थर्ड लेफ्ट में कौन बैठा हुआ था, ई बैठा हुआ था। यदि आप जी से थर्ड लेफ्ट में जाएंगे तो थर्ड लेफ्ट में आपको जाने को मिलेगा बी आपको मिलेगा, जहां पर कि कौन सी सब्जेक्ट है, ज्योग्राफी सब्जेक्ट वहां पर रखी हुई है। क्लियर है सबको? तो अब ऐसे में करना क्या है आपको, ठीक है, यहाँ पर गलत आपका हो गया पूरा। और जब गलत जब हो गया आपका, गलत यहाँ पे हुआ क्या है कि आपने इकोनॉमिक्स को कहाँ रख दिया था, इकोनॉमिक्स की दो पोजीशन बन रही थी, एक तो बन रही थी इंग्लिश के राइट में और एक बन रही थी इंग्लिश के लेफ्ट में, ठीक है। एक कहाँ बन रही थी, इंग्लिश के लेफ्ट में और इंग्लिश के राइट में। तो यहाँ पर गलत जब हो गया तो आप उन सभी चीज़ों को इरेज कर दीजिए जो आपने ब्लैक इंक से रखी हुई है, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें यहाँ से हट जाएंगी, ठीक है, और इकोनॉमिक्स यहाँ से हट जाएगा, जी यहाँ से हट जाएगा, और फिजिक्स यहाँ से हट जाएगा, और मैथ यहाँ से हट जाएगा, और एच यहाँ से हट जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया? बाकी तो चीज़ नहीं हटने वाली है, ठीक है ना, क्योंकि बी एफ के आमने सामने है और इंग्लिश से यहाँ से तो क्वेश्चन हमारा शुरू ही हुआ था, ठीक है। उसके बारे में ज़्यादा सोचने की आपको ज़रूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये कहा गया था कि इंग्लिश जो है, one who like English and one who like economics are immediate neighbour of each other, one person sit between C and English, C और इंग्लिश के बीच में एक पर्सन बैठा। तो ये तो बात है वहीं से शुरू हुई थी, उसमें आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, अब हमारी लास्ट जो पॉसिबिलिटी है वही है, ये बन गई तो ठीक है, चलिए, और ये बन ही जाएगी। देखो क्या करना है, इकोनॉमिक्स को यहाँ पर प्लेस कर दीजिए, इकोनॉमिक्स आपकी यहाँ पर आएगी, कोई जगह और नहीं है अब जहाँ पे इकोनॉमिक्स आ सकती है, ठीक है। इकोनॉमिक्स के लिए अब कोई जगह आपकी नहीं बची है। बिल्कुल बच्चों होता है यार, पॉसिबिलिटी बनती है ऐसे आपके एग्जाम में, ठीक है। उसी तरीके से आपको ये करना है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, इकोनॉमिक्स आपका आ गया। अब इकोनॉमिक्स के, यदि आपको याद हो तो इकोनॉमिक्स के थर्ड राइट में कौन बैठा था, एच मैथ बैठा था। देखो H math, H like mathematics third to the left of one who like economics. तो वन टू और थ्री भैया यहाँ पे आ जाएगा एथ सब्जेक्ट पसंद हो जाएगा, इसे मैथ पसंद हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा, मैथमेटिक्स सब्जेक्ट इसे पसंद हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद हम बात करते हैं किसकी, जो आमने सामने सब्जेक्ट आने वाले हैं, किसकी? ज्योग्राफी की हम बात कर लेते हैं दोस्तों। ज्योग्राफी की जब हम बात करें, देखो यहाँ पे इंग्लिश आ गई, यहाँ पे इकोनॉमिक्स आपकी आ गई, क्या यहाँ पे खाली जगह में हम ज्योग्राफी लिख सकते हैं क्या दोस्तों? इस जगह में क्या हम ज्योग्राफी लिख सकते हैं? तो आप कहेंगे सर यहाँ पे आप ज्योग्राफी नहीं लिख सकते। क्यों नहीं लिख सकते? क्योंकि ज्योग्राफी के जस्ट पास में बायो थी। यहाँ पे देखो बच्चों नीचे इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है, ज्योग्राफी के जस्ट पास में क्या है? बायोलॉजी है। अब यहाँ पे ज्योग्राफी लिख के यहाँ पे बायो लिख दोगे आप, लेकिन बायो जो है वो किस किस के बीच में है? केमिस्ट्री और ज्योग्राफी के बीच में। अब चूंकि यहाँ पे आप केमिस्ट्री नहीं आ सकती क्योंकि पहले से क्या सब्जेक्ट रखी हुई है, मैथमेटिक्स यहाँ पे रखी है, तो ऐसी कोई पॉसिबिलिटी नहीं बनेगी, तो ज्योग्राफी यहाँ पर नहीं आ सकती। यानी कि आप इतना मान लीजिए, तो ज्योग्राफी यहाँ नहीं आ सकती, ज्योग्राफी को आप यहाँ पर रख सकते हैं एक ही जगह पर। बताइए बच्चों, ए पर आप ज्योग्राफी रखोगे तो इसके तुरंत पास में बायो आनी चाहिए, तो एक तरफ तो मैथ है, दूसरी तरफ तो बायो आ सकती है, लेकिन बायो के पास में केमिस्ट्री के लिए जगह नहीं है। एच पर भी नहीं आ सकती है क्योंकि एच पर मैथ है, बी पर भी नहीं आ सकती, ठीक है। बी पर यदि आप ज्योग्राफी को रखोगे, बताओ रख सकते हो क्या? बिल्कुल रख सकते हैं, लेकिन बी पर ज्योग्राफी को आप रख दोगे, उसके इधर तो बायो नहीं आएगी, लेकिन सी पर बायो आ जाएगी, और सी पर बायो आएगी तो उधर जो ब्लैंक एक बॉक्स है वहाँ पर केमिस्ट्री आपका आ सकता है। कहने का मतलब यहाँ पे अगर हम ज्योग्राफी रखें दोस्तों तो यहाँ पर बायो आ सकता है और यहाँ पर आपका केमिस्ट्री आ सकता है। कहाँ दिक्कत है बताइए, आ सकता है ना, ठीक है। अब देखो एक तो यहाँ पर आ सकता है, दूसरी जगह और कहाँ आ सकता है, मैं सारी पॉसिबिलिटी आपको बता रहा हूँ किस किस नज़रिए से आपको सोचना है, ठीक है। और नज़रिए से सोचोगे तो नज़ारे बदल ही जाने हैं दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर ज्योग्राफी पे आप आइए, ज्योग्राफी आप यहाँ रखोगे तो इसके इधर तो आप नहीं रख सकते ना यार, देखो बायो को नहीं रख सकते और ना ही उधर रख सकते, क्योंकि बायो के एक तरफ जो है वो केमिस्ट्री आएगी, तो दोनों तरफ पॉसिबल नहीं है। हाँ, ज्योग्राफी को आप ऊपर सर्कल में रख सकते हैं, ज्योग्राफी को आप बी पर नहीं रख सकते दोस्तों। यहाँ पे भी तो मैंने ज्योग्राफी को रखा था, यहाँ पर आप नहीं रख सकते। क्यों नहीं रख सकते? क्योंकि उसने कहा है ज्योग्राफी के सामने क्या है, फिजिक्स है, भौतिक शास्त्र है। जिसे भौतिक शास्त्र पसंद है, जिसे फिजिक्स पसंद है, वो ज्योग्राफी के सामने है। जबकि यहाँ पर आप ज्योग्राफी को रखोगे तो इसके जस्ट सामने तो कौन है, इकोनॉमिक्स है। एफ बैठा है, उसे इकोनॉमिक्स पसंद है, फिजिक्स पसंद नहीं है उसे, बहुत टफ सब्जेक्ट है फिजिक्स, उसे पसंद नहीं है, ठीक है। चलिए तो क्या करेंगे यहाँ पर, ज्योग्राफी बी पर नहीं आएगा तो फिक्स हो गया। ज्योग्राफी कहाँ आएगा, इधर भी नहीं आएगा, इधर भी नहीं आएगा, ज्योग्राफी आएगा आपका फिर इधर। ज्योग्राफी वहाँ आ गया। ज्योग्राफी अगर आपने वहाँ पे रखा है, ज्योग्राफी के पास में आप रखोगे यहाँ पर बायोलॉजी, और बायोलॉजी के पास में आप रखोगे यहाँ पर केमिस्ट्री, ठीक है। केमिस्ट्री आप यहाँ पे रख दोगे, ठीक है। क्या रख देंगे, केमिस्ट्री।
ठीक है, रख दिया। तो सब्जेक्ट की यदि बात करें जो, और फिर ये था कि फिजिक्स है ज्योग्राफी के सामने, ज्योग्राफी के जस्ट सामने कौन सी आ जाएगी, फिजिक्स सब्जेक्ट आपकी आ जाएगी। सब्जेक्ट की यदि बात करें बच्चों तो economics, economics, English, geography, biology, chemistry, math, physics, civics एक रह गई है। फिजिक्स के जस्ट पास में क्या था देखो, one who like physics and one who like geography are facing to each other, E sit third to the left of G and G and one who like physics are immediate neighbour of each other. Physics के पास में कौन आ जाएगा दोस्तों, फिजिक्स के जस्ट पास में क्या आ जाएगा आपका, जी आ जाएगा। और ई है वो कहाँ पर है, E sit third to the left of G. G का थर्ड लेफ्ट कहाँ होगा बच्चों, वन टू थ्री, यहाँ पे कौन आ जाएगा, ई आ जाएगा। ई को पसंद हो जाएगी आपकी सब्जेक्ट ज्योग्राफी पसंद हो जाएगी। क्या पसंद हो जाएगी, ज्योग्राफी पसंद हो जाएगी। अब एक पर्सन जो बचा है कौन बचा है बताओ, A B C D E F G H आपके पास थे, ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया और डी नहीं हुआ, ई हो गया, एफ हो गया, जी हो गया और एच हो गया। तो आपके पास नहीं आया है डी, डी को पसंद हो जाएगी इंग्लिश। तो देख लीजिए सारे जो सब्जेक्ट हैं वो भी आपके आ गए, सारे जो पर्सन है वो भी आपके आ गए, गलती कहीं पर है नहीं है, ठीक है। तो इस तरह से बिल्कुल पॉसिबिलिटी आपको बनानी पड़ती है, तब जाके आप देखो सर्कुलर बेस में देखो तीन टाइप के आपके सेटिंग ARRANGEMENT बनते हैं। पहला होता है सर्कुलर बेस, दूसरा होता है लाइन बेस, तीसरा होता है स्क्वायर और रेक्टेंगल, रेक्टेंगुलर बेस। यहाँ पे सबसे आसान की यदि मैं बात करूँ देखो प्रैक्टिस के हिसाब से तो आपको लाइन है वो कहीं कहीं आसान रहता है किससे, सर्कुलर से, ठीक है। और जो स्क्वायर है वो भी थोड़ा आसान रहता है लाइन से, थोड़ा बहुत कॉम्प्लिकेटेड बिल्कुल सर्कल आपका पड़ता है, बहुत सारी पॉसिबिलिटीज यहाँ पर बन जाती है, लेकिन यार बहुत सारी प्रैक्टिस आप करोगे, टाइम लगा है इसमें, ठीक है, लेकिन जब आप प्रैक्टिस करोगे तो बहुत सारी चीज़ें हैं जिन्हें आप अवॉइड कर सकते हो। आगे के जो सेशंस हैं, आगे के जो लेक्चर्स हैं, वहाँ पर हम इन चीज़ों को अवॉइड करना भी सीखेंगे। तो यहाँ पर फिलहाल जो आपका आंसर बना है वो कौन सा बना है आपको क्लियरली दिख ही रहा होगा। आप, आपका ये तो हो गया रॉन्ग और ये हो गया आपका राइट। यहाँ से आपको अपने सारे आंसर्स पिक करने हैं, यहाँ से आपको अपने सारे जो आंसर्स हैं वो उठाने हैं। स्क्रीनशॉट यदि आप इसका लेना चाहते हैं तो बिल्कुल आप ले सकते हैं, ताकि प्रैक्टिस के लिए आपके लिए काम आए। इस सारे यहाँ से ना हटाइएगा और फिर जा कर के आप इसकी प्रैक्टिस एक बार फिर से कर सकते हैं। दो पॉसिबिलिटी बनेंगी, तीन पॉसिबिलिटी हालांकि बनेंगी, एक तो यहाँ पर क्रॉस हो गई है, एक हमने दूसरे वाले में हमने पहले बना के की थी वो गलत हो गई थी, फिर इसके बाद हमने थर्ड पॉसिबिलिटी में जाके हमारा आंसर सही आया है, ठीक है। यहाँ से अब आपको आंसर जो देना है वो आपको सेकंड वाले से देना है, ठीक है। एक पे क्रॉस का निशान लगा हुआ है, दूसरे पे आपको करना है, ठीक है, ओके। तो यहाँ से मैं हटा दे रहा हूँ अब इसको, कोई ज़रूरत इसकी नहीं है यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि आपको कहीं ना कहीं दिक्कत दिक्कत आएगी आंसर टिक को टिक करने में, ठीक है। डेटा बहुत ज़्यादा होगा यहाँ पर, तो चलिए अब यहाँ से आपको आंसर्स देने हैं इन क्वेश्चंस के। सबसे पहले पूछा गया who among the following person sit second to the right of G. G के सेकंड राइट में कौन बैठा है, जल्दी से देख के बता दीजिए जी के सेकंड राइट में कौन बैठा हुआ है। भैया जी के सेकंड राइट में कौन बैठा है, एच बैठा हुआ है। कौन बैठा हुआ है, एच बैठा हुआ है जी के सेकंड राइट में, तो यहाँ पर एच आंसर आ जाएगा। Who among the following person sit exactly between E and B.
Who among the following person sit between exactly between E and B? E और बी के बीच में कौन कौन बैठे हुए हैं बताइए। ई और बी के बीच में कौन कौन बैठे हुए हैं? तो ई और बी के बीच की यदि हम बात करें दोस्तों तो ई ये रहा और बी ये रहा, और ई और बी के बीच में जो यहाँ पर बैठा है वो कौन बैठे हैं भैया? सी बैठे हुए हैं, जिन्हें सब्जेक्ट कौन सा पसंद है? बायो पसंद है, ठीक है। ई और बी के बीच में बैठे हैं सी, जिन्हें बायो पसंद है, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा सी आ जाएगा option number one. Which of the following combination is true? पहला है E chemistry, C physics. E chemistry बताइए, गलत है, ई को ज्योग्राफी पसंद है, ठीक है। यहाँ पर देखो ई के साथ ज्योग्राफी दे रखा है, वहां पर ई के साथ केमिस्ट्री दे रखा था। सी फिजिक्स, देखो सी फिजिक्स है क्या? नहीं, सी बायो है। थर्ड है F economics, third option F economics है क्या? बिल्कुल बच्चों सही है, एफ इकोनॉमिक्स आपका बिल्कुल यहाँ पे सही है, ठीक है। Who among the following person like civics? Civics किसे पसंद है? तो आप यहाँ पे देख के बता सकते हैं। सिविक्स जो सब्जेक्ट है वो जी को पसंद है। किसे पसंद है? सिविक्स जो सब्जेक्ट है वो किसको पसंद है? यहाँ पर जी को पसंद है, ठीक है। जी आप यहाँ पे टिक कर दीजिए। Which of the following statement is true? इनमें से सही कौन सा है ये आपको बताना है। H sit opposite to E, H sit opposite to E, बताइए। एच है वो ऑपोजिट में बैठा है किसके? ई के बैठा है क्या? H sit opposite to E, बताइए। H sit opposite to E नहीं, ई के ऑपोजिट तो ए बैठा है। सेकंड है सी लाइक केमिस्ट्री, क्या सी को केमिस्ट्री पसंद है? तो वापस देख लीजिए, नहीं, सी को तो क्या पसंद है? बायो पसंद है, सी को बायो पसंद है, ये, ये सेकंड भी आपका गलत हो गया। F and A are immediate neighbour, F और ए दोनों पड़ोसी हैं, जाकर के हमने देखा तो एफ और ए पड़ोसी नहीं है, एफ के पड़ोसी तो जी और डी हैं, ये भी आपका रॉन्ग हो गया। Two person are sit between A and E, A और ई के बीच में दो पर्सन बैठे हैं, तो ए और ई की यदि बात करो तो ए और ई के बीच में दो नहीं बैठे, दोनों तरफ से काउंट कर लो, ए और ए के बीच में तो तीन बैठे हुए हैं, ये भी आपका गलत हो गया। आंसर हो जाएगा नन is true, कोई बात सही नहीं है, सारी झूठ है, सारी गलत है, सारी फॉल्स है, ठीक है, not correct, ठीक है। All the four options are given above are not correct, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? नन is true. आपको समझ में आ गया, ठीक है। धीरे धीरे हम लेवल्स की तरफ बढ़ते जाएंगे। चलो बढ़ते हैं यहाँ पे आगे। अगला क्वेश्चन आपके पास यहाँ पर आया है, थोड़ा थोड़ा मिलता जुलता ही है उससे, ठीक है, आप कर सकते हैं इसे आसानी से। तो वीडियो को यहाँ पर रोकिए, पहले एक बार खुद से करिए और नहीं समझ में आता तो फिर वीडियो को वापस से स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। चलिए A B C D E F G चार लोग हैं यहाँ पर, फेसिंग एट the centre, और हर एक का जो प्रोफेशन है वो अलग अलग है, ठीक है। कितने लोग हैं? आठ। यहाँ पे हम बना लेते हैं एक बार आपका आठ लोगों का पोजीशन।
ठीक है, क्लियर है? One two three four. So यहाँ पर क्या है, द पॉलिटिशियन, देखो मैं पहले पढ़ लेता हूँ इसका बेसिक क्या है कि A B C D E F G H are sitting around a circular table facing at the centre. Each of them has different profession like doctor है, इंजीनियर है, आर्किटेक्चर है, पायलट है, बैंकर है, टीचर है, बिजनेसमैन है, पॉलिटिशियन है, राजनेता है। ठीक है, अब इनको बिठाना है और ये भी आपको बता, बताना है कि कौन सा पर्सन कहाँ बैठा है, कौन सा उसका प्रोफेशन है। सीख जाएँगे यार, देखो दिक्कत आएगी सीटिंग ARRANGEMENT में, ऑब्वियस सिटिंग और पजल में ऑब्वियसली दिक्कत आती है, लेकिन ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं, सीखेंगे आप ज़रूर। चलिए, the politician sit third to the right of G. ठीक है, पॉलिटिशियन कहाँ बैठता है? Sit third to the right of G. G के थर्ड राइट में जी को मैंने यहाँ बिठा दिया और पॉलिटिशियन को बिठा दिया जी के थर्ड राइट में, third to the right of G, one two three, यहाँ पे आ गया आपका पॉलिटिशियन, आ गया, क्लियर है। इसके बाद क्या है, C is an immediate neighbour of G. C क्या है, जी का इमीडिएट नेबर। तो यहाँ पर दो पर्सन आ सकते हैं, कहाँ पर, जी के आसपास। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, एक और पॉसिबिलिटी मैंने यहाँ पे बना दी, एक और पॉसिबिलिटी बना करके मैंने क्या किया, जी को यहाँ रखा, यहाँ पे लिखा है C is an immediate neighbour of G. दोस्तों तो मैंने एक तरफ सी को यहाँ रख दिया, एक तरफ मैंने सी को यहाँ रख दिया। ठीक है, समझ में आ गया। आगे है the architecture sit second to the right of C. C के सेकेंड राइट में आर्किटेक्चर बैठा है, तो फर्स्ट वाला तो आपका गलत हो गया। क्यों गलत हो गया? क्योंकि सी के सेकंड में आर्किटेक्चर हो ही नहीं सकता, क्योंकि पॉलिटिशियन बैठा हुआ है। अब यहाँ से आप सीखेंगे किस तरह से पॉसिबिलिटी को ख़त्म किया जाता है। यदि मैं इस लाइन को पहले ही पढ़ता तो यहाँ पॉसिबिलिटी बनाने की रिक्वायरमेंट आपको नहीं होती। तो जब कभी मैंने आपको लाइन ARRANGEMENT है वहाँ भी बताया है मैंने कि भैया कभी भी आपको क्या करना है, कोई भी लाइन को जब पॉसिबिलिटी आप बनाने जा रहे हो उससे पहले अगली लाइन को पढ़ना है, और अगली लाइन में यदि ऐसा है, ठीक है, तो आपको क्या करना है, वो आपको बनाना नहीं है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इस पॉसिबिलिटी को ख़त्म कर देता हूँ यहाँ पर। ठीक है, देखिए क्यों ख़त्म कर दे रहा हूँ, यहाँ पर देखो सी दो जगह आ सकता है, एक यहाँ पे आ सकता है, एक यहाँ पर आ सकता है। अगली लाइन में लिखा हुआ है आर्किटेक्चर से second to the right of C. अगर बच्चों मैं सी को यहाँ रख सकता हूँ, रखता हूँ तो यहाँ पे आपका आर्किटेक्चर आ ही नहीं सकता, क्योंकि कौन आ गया, पॉलिटिशियन आ गया। तो कहने का मतलब यह होगा कि हम सी को यहाँ पे नहीं रख सकते, हमें सी को कहाँ रखना होगा, यहाँ पे रखना होगा। ठीक है, हमें सी को कहाँ रखना होगा, यहाँ पर रखना होगा, यहाँ से हटा के। ठीक है, architecture sit, uh, second to the right of C. Second to the right of C का मतलब क्या हुआ बताओ, आर्किटेक्चर यहाँ पे आ गया।
ठीक है, क्लियर है। फिर इसके बाद है कि B sit third to the right of H. B कहाँ बैठता है? Sit third to the right of H. H ना तो, अ, neither a politician nor a architecture. अब एच जो है ना तो दोस्तों आर्किटेक्चर है, ना ही एच क्या है, पॉलिटिशियन है, ठीक है। और एच बैठता कहाँ है? आ, B sit third to the right of H. अब एच को आप कहाँ कहाँ बिठा सकते हो, देखो समझ रहे हैं, मैं यहाँ पर लिखता हूँ B sit third to the right of H. देखो यहाँ पर तो सी ऑलरेडी आ चुका है, तो यहाँ पर तो आपको नहीं बैठा सकते इसे, ठीक है। B sit third to the right of H. H को आप यहाँ पर भी नहीं बैठा सकते क्योंकि कौन आ गया, जी आ गया। एच को आप यहाँ भी नहीं बिठा सकते आर्ट में, आर्ट, आर्टिस्ट के यहाँ पे, क्योंकि एच के लिए मना कर दिया है। क्या दोस्तों बच्चों आप एच को आप यहाँ बिठा सकते हैं? उसने कहा है कि B sit third to the right of H. H को तो आपने बिठा दिया, लेकिन अब बी को कहाँ बिठाना है, एच के थर्ड राइट में बिठाना है। तो एच के थर्ड राइट में बिल्कुल ऑब्वियसली आप बी को यहाँ बिठा सकते हैं। पहली जो कंडीशन है वो आपकी ये बन गई, ठीक है, कि आप यहाँ पर बिठा सकते हैं एच को। और भी यदि बनाने जाए तो पॉलिटिशियन पे एच आएगा नहीं। यदि आप एच को यहाँ पे रखोगे तो वन टू थ्री, ठीक है, एच की थर्ड राइट में बी नहीं आएगा क्योंकि सी रखा हुआ है। यदि आप बी की जगह पर आप रखने जाएं यहाँ पर एच को, तो वन टू थ्री यहाँ पर कौन आ गया, जी आ गया, कि यहाँ पे पॉसिबल नहीं है, यहाँ पर भी पॉसिबल नहीं है। एच को आप यहाँ पर यदि रखें तो वन टू थ्री यहाँ पर आपका बी आ सकता है, कहाँ पर, आर्टिस्ट में, बिल्कुल हो सकता है ना, ये तो, ये तो पॉसिबल है, ठीक है। तो एच आपका कितनी जगह आ सकता है, दो जगह, कहाँ कहाँ पर, एक तो आर्टिस्ट और पॉलिटिशियन के बीच में और एक सी के पास में, ठीक है, समझ में आ गया। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, पॉसिबिलिटी बना लूँ, लेकिन वापस से पढ़ लीजिए एक बार आगे। Only one person sit between C and teacher, A and F are immediate neighbour of each other, ठीक है। तो यहाँ पर तो ऐसी कोई कंडीशन नहीं बनी जहाँ से आप इन पॉसिबिलिटी को डिनाई कर सकें। तो यहाँ पे आप क्या करोगे बताओ, अब यहाँ पे हम दो पॉसिबिलिटी बना लेंगे, ठीक है। क्यों बनी पॉसिबिलिटी सबको पता होगा बच्चों, जी यहाँ पे फिक्स है, फिक्स है यहाँ पर सी, ठीक है, फिक्स है यहाँ पर आर्टिस्ट, ठीक है, पॉलिटिशियन फिक्स है यहाँ पर, और कोई फिक्स नहीं है। एच की दो कंडीशन बनी है, एच को आप यहाँ रख सकते हैं, एच के थर्ड राइट में बी यहाँ पे आ सकता है आर्टिस्ट पर, ठीक है। दूसरी कंडीशन ये बनती है कि एच को आप यहाँ पे रख दीजिए, एच के थर्ड राइट में आप बी को यहाँ पर रख दीजिए। दोनों ही कंडीशन अभी तक आपकी क्या जा रही है, करेक्ट बिल्कुल जा रही है, ठीक है।
समझ में आ गया आपको? चलिए आगे चलते हैं और देखते हैं कि आगे क्या कुछ है। आगे दिया है only one person sit between C and teacher. अब सी हमारे पास नहीं है और ना ही टीचर हमारे पास है, लेकिन इस इंफॉर्मेशन को हम साइड में यहाँ पर लिख देते हैं कि सी और टीचर के बीच में एक पर्सन है, ठीक है। A and F are immediate neighbour of each other. A और एफ दोनों क्या है? पड़ोसी हैं। ए और एफ दोनों क्या है? पड़ोसी हैं, ठीक है। अच्छा, यहाँ से हमने इसको नहीं हटाया ना, बी को, इसको हटाना पड़ेगा यहाँ से। चलिए फिर है neither A nor F, neither A nor F is politician. बच्चों ए और एफ कोई भी पॉलिटिशियन नहीं है। देखो ए और एफ क्या नहीं है? पॉलिटिशियन नहीं है। अब आप मेरी बात को समझने की कोशिश कीजिए एक बार। देखो ए और एफ साथ में आएंगे और साथ में आने का मतलब है कि लगातार दो स्थान है वो खाली होने चाहिए। आप समझ रहे हैं हमारी बात को। पड़ोसी कब हो सकते हैं? पड़ोसी एक साथ, दो लोग एक साथ कब बैठ, बैठ सकते हैं? जब भैया दोनों के पास में दो चेयर खाली हों, ठीक है, ठीक है, दोनों आजू बाजू बैठेंगे। अब फर्स्ट वाले में आप जाइए, मना कर दिया था पॉलिटिशियन पे, ये क्लियर क्लियर कि ना तो ए पॉलिटिशियन होगा ना एफ पॉलिटि-, हाँ, पॉलिटिशियन होगा। तो क्या कहीं पर भी उस डायग्राम में ऐसी जगह है जहां पर आप ए और एफ को बिठा सकते हैं साथ में? इधर बी आ गया, बी के पास में एक खाली जगह है, नीचे की तरफ मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर, तो यहाँ पर आप ए को बिठा सकते हैं, तो फिर एफ को आप कहाँ बिठाओगे, क्योंकि एफ तो पड़ोस है। आर्टिस्ट पे यदि आप जाके, आर्किटेक्चर पे यदि आप जाके बिठाओगे तो आर्किटेक्चर पे बच्चों आप एक ही बिठा सकते हैं, क्योंकि उसके पास में आजू बाजू जगह खाली नहीं है। ऊपर एच आ गया, पॉलिटिशियन पे दोनों बैठ नहीं पाएंगे, पॉलिटिशियन के पास में एक और सीट वैकेंट है बी के पास में, यानी बी के लेफ्ट में एक सीट वैकेंट है, वहाँ पर आप बिठा सकते हैं, लेकिन एक को ही बिठा सकते हैं, दूसरे के लिए वहाँ पर भी सीट अवेलेबल नहीं होगी। तो फर्स्ट जो आपकी जो डायग्राम आप बना रहे थे भैया वो हो गया आपका क्रॉस, गलत आपका हो गया। सेकंड वाले की यदि हम बात करते हैं तो सेकंड वाले में देखिए एच बैठा हुआ है, सी बैठा हुआ है, जी बैठा हुआ है, बी बैठा हुआ है, और बी के यहाँ की मैं बात कर रहा हूँ इस जगह की। यहाँ पर आप ना तो ए को बिठा सकते हैं ना ही आप एफ को बिठा सकते हो, इसलिए आप नहीं बिठा सकते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक ही सीट वैकेंट है। यदि आप ए को बिठा देंगे तो एफ को बिठाने के लिए आपके पास जगह नहीं है, क्योंकि एक तरफ बी बैठा हुआ है, एक तरफ पॉलिटिशियन है, जो कि यहाँ पर एफ भी नहीं आ सकता, ए भी नहीं आ सकता। तो यहाँ पर एक ही जगह बची जहाँ पर आप इन्हें बिठा सकते हैं। दोस्तों ए एफ को आप यहाँ पर बिठा सकते हैं, ए एफ को आप यहाँ पर बिठा सकते हैं। क्लियर है आपको, समझ में आ गई बात हमारी? ठीक है।
बना दी मेरी।
ठीक है, ये भी आपकी जगह फुल हो गई है। अभी दो शीट आपके पास खाली हैं, ठीक है। सी और टीचर के बीच में एक पर्सन है, ठीक है। अब सी कहाँ पे आएगा, टीचर कहाँ पे आएगा, ये हमें नहीं पता अभी। चलते हैं आगे, देखिए क्या है। The doctor sit second to the right of A. Doctor कहाँ बैठता है, ए के सेकंड राइट में। दोस्तों देखो, अभी तो आपका ए ही फिक्स नहीं है कि ए कौन सा है। अगर ए मैं इसे हटा दूँ ना, अभी नहीं हटा, चलो ए को अगर मैं ये वाला मानूंगा ए, तो ए के सेकंड राइट में डॉक्टर यहाँ पे आएगा, और ए अगर मैं ये वाला मानूंगा तो आपका डॉक्टर यहाँ पे आएगा। समझ रहे हैं? ठीक है, तो यहाँ पर अभी आप प्लेस ही नहीं कर पाओगे, तो इन दोनों को हटा देते हैं। चलिए आगे चलते हैं, क्या है ए एंड क्या था कि doctor sit second to the right of A. A के सेकंड राइट में कौन था, डॉक्टर था, ठीक है। Two person sit between D and engineer. D और इंजीनियर के बीच में कितने लोग हैं, दो लोग हैं। तो डी को आप कहाँ बैठाओगे, डी डी के आपके पास दो ही जगह हैं, या तो पॉलिटिशियन पे या पॉलिटिशियन के पास में। डी और इंजीनियर के बीच में कितने लोग हैं, दो, ठीक है। देखो डी के लिए दो जगह हैं बच्चों, यहाँ पर ए एफ बैठ गया, यहाँ पर एफ या ए बैठ गया, फिर एच बैठ गया, सी बैठ गया, जी बैठ गया, बी बैठ गया। इस कंडीशन गलत हो गई आपकी, इस कंडीशन की आपसे मैं बात नहीं कर रहा हूँ, वापस समझ लीजिएगा, ये कंडीशन आपकी गलत हो गई, मैं इसकी बात नहीं कर रहा हूँ आपसे, ठीक है। यहाँ पर जो डी है आपका, या तो पॉलिटिशियन हो सकता है, पॉलिटिशियन के पास में एक जगह खाली है वहाँ पर हो सकता है। अब ये क्लियरली मना कर दिया गया है कि D is not an politician, तो भैया क्लियर है डी कहाँ होगा, फिर यहाँ पे आएगा, और डी यहाँ पर आएगा तो डी और इंजीनियर के बीच में कितने लोग हैं, दो। अब इंजीनियर कहाँ पे आ सकता है, ए एफ में भी इंजीनियर आ सकता है और सी भी इंजीनियर हो सकता है, दोनों तरफ आ सकता है। समझ में आ रहा है। अच्छा एक पर्सन बचा है अब, कौन, सी बचा है, ठीक है, क्योंकि देखो डी हो गया, बी हो गया, जी हो गया, सी हो गया। अच्छा सी तो पहले ही आपका आ गया ना यार, देखो, और सी पहले ही आ गया तो आप बिठा सकते हैं यहाँ पर सी और टीचर के बीच में एक पर्सन है, और सी के एक तरफ आर्किटेक्चर आ गया, तो ये क्लियरली बात है कि यहाँ पे कौन आएगा, आपका टीचर आएगा फिर ए I F में, ठीक है, ये क्लियर हो गया। अच्छा देखो डॉक्टर वाले कंडीशन पे आ जाइए, उसने कहा था कि doctor sit second to the right of A, doctor कहाँ बैठता है, ए के सेकंड राइट पे, तो अभी भी आप कंफर्म नहीं कर पाओगे, ठीक है। लेकिन हाँ एक चीज़ आप कंफर्म कर सकते हैं, वो ये वाली कि डी और इंजीनियर के बीच में कितने लोग हैं दोस्तों, दो लोग बैठे हुए हैं। अब जब आप ऊपर जाएंगे यहाँ से इधर की ओर, तो डी से दो छोड़ करके आपको इंजीनियर को बैठाना है। ऊपर जब आप जाएंगे तो पॉलिटिशियन ए एफ को छोड़ करके टीचर बैठा है, तो वहाँ पॉसिबल नहीं है, तो इंजीनियर कौन हो जाएगा, बी और जी को छोड़ करके इंजीनियर हो जाएगा सी।
ठीक है। अब देखो एक और बात मैं आपको बता दे रहा हूँ, ए के सेकंड में कौन बैठा है, यहाँ पर डॉक्टर बैठा है। देखो अगर हम टीचर को ए मानते हैं दोस्तों, अगर हम टीचर को ए मानते हैं तो क्या होगा, टीचर को आप ए मान लोगे तो ए के सेकंड राइट में डॉक्टर है, तो इसके सेकंड राइट में तो कौन बैठा हुआ है, ए के सेकंड राइट में कौन बैठा हुआ है, डॉक्टर बैठा हुआ है। तो अगर आप टीचर को ए माने तो इसके सेकंड राइट में तो ऑलरेडी कौन बैठा हुआ है, इंजीनियर बैठा हुआ है। तो ये तो ए नहीं हो सकता टीचर, टीचर तो कौन है फिर, एफ है, समझ रहे हैं, ठीक है। तो यानी कि ये जो आपका टीचर है वो कौन नहीं होगा, ए नहीं होगा, ये होगा एफ और ये होगा यहाँ पर ए। क्लियर है, ठीक है। अब ए के हो गया तो ए के सेकंड राइट में डॉक्टर है तो ए यहाँ पे, तो बच्चों डॉक्टर हो गया आपका एच। क्लियर है सबको, ठीक है। अब यहाँ तक देखिए सारी इन्फॉर्मेशन हो गई क्या, सी और टीचर के बीच में एक हो गया, ए और एफ साथ साथ बैठ गए, ए के सेकंड राइट में डॉक्टर हो गया, डी और इंजीनियर के बीच में दो पर्सन हो गए हैं। आगे चलने पे हमें पता है कि two person sit between D and engineer, D is not an politician, the pilot is not an immediate neighbour of politician. Pilot है वो पॉलिटिशियन के पास में नहीं बैठा हुआ है। अब पॉलिटिशियन के पास में दो वैकेंट सीट है, एक ए है और एक डी है, दोनों पे ही नहीं बैठेगा पायलट। तो पायलट के लिए फिर एक ही सीट बची है, वो है जी की, तो यहाँ पर जाके बैठेगा पायलट और यहाँ से अपने सपनों को उड़ान देगा, अपना एयरप्लेन उड़ाएगा, ठीक है। इसके बाद है banker sit second to the left of A. A के सेकंड लेफ्ट में कौन बैठा हुआ है, बैंकर बैठा है। तो बैंकर ए यहाँ पे बैठा है तो बच्चों इसका सेकंड लेफ्ट इधर डी होगा, तो यहाँ पर होगा बैंकर। तो पॉलिटिशियन हो गया, बैंकर हो गया, architecture, pilot, engineer, doctor, teacher. एक बचा है आपका क्या बताइए, बिजनेसमैन, तो ए आपका हो जाएगा बिजनेसमैन, ठीक है। अच्छा पर्सन भी एक आपका रह गया, तो वो पर्सन भी देख लीजिए कौन हो गया, ए हो गया है, बी हो गया, सी हो गया, डी हो गया, एफ जी एच हो गया, ई एक रह गया, तो ई आपका पॉलिटिशियन हो जाएगा, ठीक है, ई पॉलिटिशियन हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका जो अरेंजमेंट है वो आपका बन गया, क्लियर, ठीक है भैया। स्क्रीनशॉट आप इसका ले सकते हैं और वापस यदि आप इसे करना चाहते हैं तो मैं यहाँ से सारी जो लाइन्स हैं इनको रफ कर दे रहा हूँ, इरेज कर दे रहा हूँ, ताकि आसानी आपको रहे वापस करने में, ठीक है। स्क्रीनशॉट, हाँ, स्क्रीनशॉट आप इसका ले सकते हैं। फर्स्ट वाली पॉसिबिलिटी जो गलत हुई थी उसको मैं हटा दे रहा हूँ यहाँ से, कोई रिक्वायरमेंट उसकी नहीं है, ठीक है, क्योंकि आंसर टिक करते हैं तो बहुत ही मैश टाइप यहाँ पे हो जाता है। चलिए चलिए फिलहाल हम आंसर्स पे टिक करते हैं, बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पे हमसे क्या पूछा गया, पूछा गया है who among the following is a businessman. तो भैया ए था, लास्ट में ही टिक किया है, I hope कि याद होगा आप लोगों को, ए बिजनेसमैन है, ठीक है, आप क्लियरली देख सकते हैं यहाँ से।
बिजनेसमैन कौन है यहाँ पर? बिजनेसमैन है आपका ए, ठीक है। चलिए, what is the position of F with respect to politician? Politician के रिस्पेक्ट में एफ कहाँ बैठा हुआ है? पॉलिटिशियन के रिस्पेक्ट में एफ कहाँ बैठा है? तो पॉलिटिशियन के रिस्पेक्ट में एफ ये बैठा, देखो वन टू फर्स्ट और सेकंड राइट में बैठा है। कहाँ बैठा है? पॉलिटिशियन के रिस्पेक्ट में एफ कहाँ बैठा है? सेकंड राइट में। तो सेकंड राइट है यहाँ पर, बिल्कुल option number C second right में बैठा हुआ है, ठीक है। चलिए, who sit exactly between teacher and engineer? Teacher और इंजीनियर के बिल्कुल बीचों बीच में कौन बैठा हुआ है? टीचर और इंजीनियर के बिल्कुल बीचों बीच में, देखिए एग्जैक्टली बिटवीन का मतलब बिल्कुल बीच, टीचर और इंजीनियर। चलिए, सो ये रहे आपके अध्यापक महोदय, टीचर और इंजीनियर के बीच में कौन बैठे हैं? डॉक्टर साहब बैठे हुए हैं, ठीक है, चिकित्सक बैठे हुए हैं। चलिए, तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? डॉक्टर हो जाएगा, ठीक है। आंसर हो गया doctor, only the doctor. What is the profession of G? G का व्यवसाय क्या है? जी का प्रोफेशन क्या है? आप बहुत आसानी से देख के आप बता दीजिए। जी का जो व्यवसाय है वो है पायलट, जी पायलट है। Four of the five are alike in a certain way based on given, uh, given seating arrangement and thus form a group which is not the one that does not belong to that group. G doctor, चलिए जी डॉक्टर नहीं भैया, जी पायलट, ठीक है, है ना। फिर इसके बाद ई आर्किटेक्चर, ई आर्किटेक्चर नहीं, एच बिजनेसमैन, ई पॉलिटिशियन, बिल्कुल ये सही है, ये सही है। चार अलग थे, एक अलग था पांच में से, और बाकी सब में तो क्या था कि पर्सन दे रखा था, उसका जो प्रोफेशन था वो अलग दे रखा था। लेकिन यहाँ पर क्या है, जो पर्सन दे रखा है वही उसका प्रोफेशन दे रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर पॉलिटिशियन ई हो जाएगा। चेक करने के लिए आप जा सकते हैं डी पायलट के साथ लास्ट वाला, तो डी पायलट नहीं है, पायलट जी है, तो यहाँ पर जो आपका आंसर हो जाएगा ई पॉलिटिशियन। क्लियर आपको समझ में आ गया? तो ये एक और सेट था आपके क्वेश्चन का, आपके सर्कुलर सीटिंग ARRANGEMENT का। I hope कि अब थोड़ा-थोड़ा आपको आने लगा होगा, ठीक है। अब फिलहाल आज की क्लास को हम यहीं विराम देते हैं, ठीक है। अब आप क्या करोगे, मेरी बात समझिए, होमवर्क है आपके लिए कि आप गूगल पे जाएंगे, वहाँ पर जाके आप सर्च करेंगे clerical based circular seating arrangement, वहाँ पे जाकर के जो भी पीडीएफ, जो भी क्विज आपको मिलेगी आप उसको उससे अटेम्प्ट करिए। देखो स्टार्टिंग में कुछ बच्चों की क्वेरी क्या होती है, सर बहुत सारी पॉसिबिलिटी बन रही है, ठीक है। तो बच्चों जितनी पॉसिबिलिटी बने ना, दो बने दो बनाओ, तीन बने तीन बनाओ, चार बने चार बनाओ, अंत में जाके तो एक ही आएगी ना। और लास्ट में जाकर के अगर आपने सब कुछ सही किया है और लास्ट में जाकर के एक और पॉसिबिलिटी भी गलत हो गई, यानी कि आपका क्वेश्चन सही नहीं था, ठीक है, बाकी एग्जाम में कभी गलत क्वेश्चन नहीं आता, ठीक है। तो यहाँ पर प्रैक्टिस आप खूब करिए, तब जाके आपका सीटिंग ARRANGEMENT का पार्ट थोड़ा कवर हो पाएगा, ठीक है। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में कुछ और बेहतरीन क्वेश्चंस के साथ, कुछ और बेहतरीन SEATING ARRANGEMENT के क्वेश्चन के साथ, ठीक है। तो सबसे पहले तो भैया अगर आपको सेशन अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और कमेंट जरूर कीजिएगा, और SAMTA EDUCATION के इस ऑनलाइन चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि जो आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन है, जो अदर सब्जेक्ट के वीडियोज में आपके आ रहे हैं, उन सभी के नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, ताकि आपकी प्रिपरेशन है वो एक अलग लेवल पे पहुंच पाए और बहुत जल्दी आपका सिलेक्शन हो जाए। सो इसी उम्मीद के साथ फिर मुलाकात होगी अगले लेक्चर में कुछ और बेहतरीन क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and have a nice day.